तो एक्ट टू का सीन फाइव जो है वो स्टार्ट होता है ओलिविया's गार्डन। ओलिविया के गार्डन के अंदर ये सीन है। Enter Sir Toby Belch and Sir Andrew Ockcheck and Fabian, ये सारे कैरेक्टर वहाँ पे इंटर होते हैं। सर टूबे की अब लाइन है, सर टूबे कहता है कम दाई वे सिग्नियर Fabian. अच्छा, इसको स्टार्ट करने से पहले ना इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड आपको बताता हूँ कि पीछे वाले सीन में आपने देखा होगा कि मारिया जो होती है ना वो इन सबको बताती है कि जो Malvolio है, जो कि ओलिविया का सर्वेंट है, जिसने तुम लोगों की बेइज्जती की है ना, अब मैं उसके साथ वो वाला हाल करूंगी कि मतलब उस, उसको भी मैं इसी तरह से बेइज्जत करूंगी, उसके साथ कुछ ना कुछ मजाक ज़रूर करूंगी। वो वाला मजाक जो कि पीछे वाले सीन के अंदर मारिया ने बताया था कि वो Malvolio के साथ करेगी, वो इस सीन के अंदर होगा। यानी इस सीन के अंदर वो एक लेटर लिखेगी जिसकी हैंड राइटिंग जो होगी वो बिल्कुल ओलिविया की तरह होगी। उस लेटर के ज़रिए ना वो Malvolio जो है उसको पागल बनाएगी। तो उसके स्टार्टिंग का सीन है ये, मतलब ये स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर सर टूबे जो है वो Fabian को बुलाकर कहेगा कि अब हम मतलब देखेंगे कि वो जो Malvolio है वो लेटर मिलने पर क्या करेगा। तो सर टूबे की लाइन है, वो कहता है कम दाई वे सिग्नियर Fabian. अब Fabian एक कैरेक्टर है जो कि मे बी ओलिविया का सर्वेंट होगा Malvolio की तरह, लेकिन Malvolio से नीचे होगा, क्योंकि Malvolio जो है वो सब सर्वेंट्स में ना मतलब उसका क्या कहते हैं कि जो रैंक है वो ऊपर है, इसीलिए वो इतना ज़्यादा चोट में भी रहता है। तो अब यहाँ पे जो सिग्नियर का वर्ड यूज़ हुआ है ये इटालियन वर्ड है, क्योंकि इटालियन लैंग्वेज के अंदर मिस्टर या सर के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे इसका मतलब ये होगा कि सर टूबे जो है वो कह रहा है कि मिस्टर Fabian या सर Fabian इधर आ जाओ। तो Fabian आगे से कहता है ने आई विल कम। ने का मतलब ये है कि Fabian आगे से कह रहा है कि हाँ हाँ टेंशन ना लो, मैं आ रहा हूँ। आई विल कम यानी मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ। If I lose a scruple of the sport. अब स्क्रपल जो है ना ये ना छोटे से छोटा यूनिट होता है, किसी भी चीज़ को मेजर करने का एक छोटे से छोटा यूनिट होता है या छोटी से छोटी क्वांटिटी होती है किसी भी चीज़ की। तो यहाँ पे स्क्रपल का वर्ड यूज़ करके ना Fabian यही कहना चाह रहा है कि अगर ये जो स्पोर्ट है, स्पोर्ट यहाँ पे वो जो आगे होने वाला है Malvolio के साथ, जो वो देखने के लिए बैठे हैं, उसको वो कह रहा है कि जो हम Malvolio का मतलब यहाँ पे तमाशा देखने वाले हैं ना, अगर ये तमाशा जो है ना इसका मैं थोड़ा सा हिस्सा जो है वो भी मिस कर देता ना, let me be boiled to death with melancholy. यहाँ पे ये जो बॉइल्ड का वर्ड है ना ये यहाँ पे शेक्सपियर ने एज अ पन यूज़ किया है। पन क्या होता है? पन मैंने आपको पहले ही बताया था, ये प्ले के अंदर भी यूज़ हुआ था कि पन ऐसा होता है कि उस उसके अंदर क्या राइटर करता है कि एक वर्ड है ना उसको यूज़ करके एक और वर्ड का जो मीनिंग है वो कन्वे कर रहा होता है उस वर्ड के थ्रू। अब यहाँ पे ये जो बॉइल्ड का वर्ड है ना इसका मतलब है बाइल। बाइल एक पिगमेंट होता है जो कि हमारी बॉडी के अंदर स्क्रीट होता है, यानी पैदा होता है। यानी आप समझ लें, मैंने आपको अगर याद हो ना इससे दो तीन वीडियोस पीछे मैंने जो कैंटरबरी टेल की वीडियो बनाई थी उसके अंदर मैंने फोर पिगमेंट्स जो थे उनको एक्सप्लेन किया था। अगर आपको नहीं पता तो आप फ्रैंकलिन वाली जो वीडियो है कैंटरबरी टेल की वो जाके देख लें, उसके अंदर मैंने डिटेल के अंदर फोर पिगमेंट्स को एक्सप्लेन किया है कि हमारी बॉडी के अंदर कौन कौन से पिगमेंट्स होते हैं और वो हमारे इमोशंस के ऊपर, हमारी फीलिंग्स के ऊपर कैसे असरअंदाज होते हैं, इफेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे बॉइल्ड का मतलब है बाइल, यानी बाइल पिगमेंट जो कि मेलनकली पैदा करता है हमारी बॉडी के अंदर, यानी जो मेलनकली के इमोशंस होते हैं ना वो बाइल पिगमेंट पैदा करता है। अब, अब बाइल पिगमेंट कौन सा होता है? ये ब्लैक पिगमेंट होता है जिसको बाइल पिगमेंट कहते हैं। तो यहाँ पे Fabian यही कह रहा है कि अगर ये जो तमाशा हम देखने वाले हैं ना, इसका मैं थोड़ा सा भी हिस्सा मिस कर देता ना, तो मेरी यही ख्वाहिश होनी थी कि मैं उदासी के जो मतलब समुंदर है ना उसमें डूब जाऊँ, मतलब बहुत ज़्यादा मैं उदास हो जाऊँ। तो Sir Toby आगे से कहता है wouldst thou not be glad to have the niggardly rascally sheep biter come by some notable shame. अच्छा, Sir Toby आगे से कह रहा है क्या तुम नहीं चाहोगे, not be glad यानी क्या तुम ये देखकर खुश नहीं होगे कि to have the niggardly, niggardly यानी कंजूस, जो कि मतलब खर्च करने में कंजूसी करता है, बहुत मतलब, अ, थोड़ा थोड़ा करके खर्च करता है चीज़ें या पैसे वगैरह। रस्कली, रस्कली यानी कमीना, शीप बाइटर, अब शीप बाइटर क्या होता है, यहाँ पे वो रेफरेंस दे रहा है कि जो मतलब भेड़ें वगैरह होती हैं ना, तो उनके झुंड के अंदर, उनके रेवड़ के अंदर एक मतलब डॉग होता है जो कि रखवाली करता है भेड़ों की, यानी अगर भेड़ें जो हैं वो, एक भेड़ जो है वो अलहदा जा रही है झुंड से, तो डॉग जो है वो रखवाली करता है, यानी चोरों से भी, या मतलब अगर भेड़ जो है वो अलहदा जा रही है तो उसको भी मतलब झुंड के साथ मिला कर रखता है वो जो एक डॉग होता है। तो यहाँ पे उसके साथ कंपेयर कर रहा है Sir Toby, किसको, Malvolio को। Come by some notable shame. तो यहाँ पे Sir Toby कह रहा है कि मतलब Fabian, क्या तुम ये देखकर खुश नहीं होगे कि वो जो कमीना शीप बाइटर यानी भेड़ों को काटने वाला, आ, मतलब निगड़ली यानी कंजूस वो जो Malvolio है उसको थोड़ी सी शर्मिंदगी हो, यानी वो किसी ना किसी वजह से शर्मिंदा हो, क्या तुम ये देखकर खुश नहीं होगे? तो उसके जवाब में Fabian कहता है I would exult, exult का मतलब भी खुश होना होता है, कहता है मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊंगा मैन, मतलब हाँ Sir Toby मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊंगा। You know he brought me out of favour with my lady about a beer baiting here. अब बियर बेटिंग क्या होता है, ये एलिजाबेथन एज के अंदर ना एक मतलब एक टाइप का खेल था जिसके अंदर वो क्या करते थे कि एक रीछ होता था उसको बांध देते थे रस्सी के साथ किसी चीज़ के साथ, मतलब एक जगह पे बांध देते थे और कुत्तों को उसके ऊपर छोड़ देते थे। तो वो जो मतलब रीछ की और कुत्तों की लड़ाई होती थी उसको बियर बेटिंग कहते हैं। तो यहाँ पे Fabian यही कह रहा है कि मुझे मतलब Malvolio के साथ ये सब कुछ होता हुआ देखकर बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, यानी Malvolio को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी होगी तो मुझे ये देखकर बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि एक बार क्या हुआ था कि उसने ना ओलिविया के सामने ए, मतलब आउट ऑफ फेवर यानी ओलिविया के सामने मेरी बेइज्जती की थी, या फिर ओलिविया जो थी ना वो उसकी वजह से मेरे से नाराज़ हो गई थी। किस टाइम, यानी बियर बेटिंग के टाइम, यानी जब एक बार क्या हुआ था कि ओलिविया के घर में, यानी इस घर के अंदर, मेरी मालकिन के घर के अंदर ना जब यहाँ पे रीछ की और कुत्तों की लड़ाई हो रही थी ना, तो उस टाइम इसी Malvolio ने ना ओलिविया के सामने मेरी बेइज्जती की थी। आउट ऑफ फेवर का मतलब ये है कि यानी उसकी नज़रों में मुझे नीचा दिखाया था। तो इसका मतलब ये हो कि Fabian कह रहा है कि मुझे ना बहुत ज़्यादा खुशी होगी क्योंकि Malvolio जो था उसने भी एक बार मुझे ना ओलिविया के सामने बदनाम किया था जब यहाँ पे रीछ और कुत्तों की लड़ाई हो रही थी। तो Sir Toby आगे से कहता है to anger him we will have the bear again. अच्छा, we will have the bear again का मतलब ये नहीं है कि वो कह रहे हैं कि मतलब हम दोबारा वो रीछ की लड़ाई यहाँ पे करवाएंगे, ये इसका वर्डली मीनिंग है, लेकिन इसका जो मतलब यहाँ पे सिम्बॉलिकली मीनिंग है ना वो ये होगा। अब यहाँ पे Sir Toby जो है ना वो बियर बेटिंग वाली जो लड़ाई ऊपर बात हमने की कि रीछ और कुत्तों की लड़ाई होती है, तो उसके अंदर रीछ को निकाल के ना Sir Toby कह रहा है कि हम दोबारा से क्या करेंगे कि वो जो रीछ था ना, मतलब रीछ और कुत्तों वाली लड़ाई के अंदर जो रीछ था वो रीछ हम यहाँ पर दोबारा ले आएंगे। इसका मतलब ये है कि हम Malvolio को ही वो रीछ बना देंगे जिससे Malvolio को गुस्सा आएगा और वो ओलिविया की नज़रों के अंदर गिर जाएगा। ये वो यहाँ पे कह रहा है। And we will fool him black and blue. अच्छा, fool him black and blue का क्या मतलब है? ब्लैक एंड ब्लू का मतलब है ये यहाँ पे उसकी हेल्थ को शो कर रहा है। ब्लैक एंड ब्लू का मतलब है कि यानी जिस तरह से एक आदमी जो होता है वो मार खाने के बाद उसके मुंह के ऊपर मतलब नील वगैरह पड़ जाते हैं, निशान पड़ जाते हैं, वो भी यहाँ पे ब्लैक एंड ब्लू का मतलब हो सकता है। या फिर ब्लैक एंड ब्लू का मतलब, मतलब इलनेस भी होता है, मतलब बीमार होना भी होता है। तो यहाँ पे ब्लैक एंड ब्लू का यही मतलब है कि वो कह रहा है कि हम इसको ऐसा बेवकूफ़ बनाएंगे कि जिस तरह से एक आदमी बीमार होने के बाद होता है या फिर मार खाने के बाद होता है। Shall we not Sir Andrew? अच्छा, ये कहने के बाद मतलब बात वो यहाँ पे Fabian से कर रहा है, लेकिन यही बात करने के बाद अब वो Sir Andrew के साथ बात करते हुए भी इसी बात को कंफर्म करेगा कि Sir Andrew क्या ऐसा नहीं है, क्या हम ऐसा नहीं करेंगे? तो Sir Andrew जो था वो आगे से कहता है and we do not, it is pity of our lives. अच्छा, एंड का मतलब है इफ, यानी अगर हमने ऐसा ना किया तो। अब Sir Andrew उसका जवाब दे रहा है, मतलब Sir Toby ने पूछा ना कि Sir Andrew क्या हम ऐसा नहीं करेंगे, तो Sir Andrew आगे से कह रहा है कि हाँ बिल्कुल हम ऐसा करेंगे, और अगर हमने ऐसा ना किया ना तो it is pity of our lives, तो हमारी जो ज़िंदगी है ना उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हमें तरस खाना होगा या लोग हमारे ऊपर तरस खाएंगे कि हमारे पास मौका भी था और हमने ऐसा नहीं किया। तो Sir Toby आगे से कहता है here comes the little villain. अच्छा, अब यहाँ पे लिटिल विलन उसने मारिया को कहा है। जब उसने देखा ना Sir Toby ने कि मारिया आ रही है तो वो मारिया को कहता है देखो वो रहा लिटिल विलन, यानी छोटा शैतान, जो कि मतलब जिसने Malvolio के खिलाफ साजिश की है या उसको पागल बनाने का प्लान बनाया है, इसलिए यहाँ पे वो उसको लिटिल विलन कह रहा है। मारिया को कहता है वो देखो छोटा बदमाश आ रहा है। इतने में इंटर मारिया, मारिया आती है तो उसको देखकर Sir Toby कहता है how now my metal of India. Metal of India का मतलब है गोल्ड, यानी क्योंकि इंडिया जो था उस टाइम वो गोल्ड के लिहाज से बहुत ज़्यादा फेमस था, तो इसलिए यहाँ पे Sir Toby जो है वो मारिया को कह रहा है कि मतलब मेरा गोल्ड यानी मेरा सोना, मतलब कैसी हो तुम। तो मारिया आगे से कहती है get you all three into the box tree. अच्छा, बॉक्स ट्री जो है होता है ना, यहाँ पे वैसे बॉक्स ट्री एक दरख्त को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे मतलब है झाड़ियाँ। तो यहाँ पे ना मारिया कहती है कि तुम सब लोग जो है ना वो जल्दी से झाड़ियों में छुप जाओ। Malvolio's coming down this walk, Malvolio जो है ना वो आ रहा है, मतलब इधर ही आ रहा है। He has been yonder in the sun practicing behaviour to his own shadow this half hour. तो फिर मारिया आगे से बताती है कि वो ना आधे घंटे से, यानी पिछले आधे घंटे से क्या कर रहा है कि मतलब सूरज की रोशनी के अंदर, यानी दरमियान में जहाँ पे धूप है ना वहाँ पे खड़ा होके अपने ही साए के साथ, यानी अपने शैडो को देखते हुए प्रैक्टिस कर रहा है। मतलब प्रैक्टिस किस चीज़ की कर रहा है कि मतलब एज अ काउंट बनने की, मतलब वो अपने ख्यालों में सोच रहा है कि मतलब मैं ओलिविया का हस्बैंड बन चुका हूँ और यहाँ का मतलब इस कंट्री का या इस मतलब शहर का काउंट जो है वो मैं बन चुका हूँ, और अब वो प्रैक्टिस कर रहा है कि काउंट बनने के बाद मैं क्या क्या काम करूँगा। तो फिर वो कहती है ऑब्जर्व हिम, यानी तुम लोग वहाँ पर जाकर छुप जाओ और उसको ऑब्जर्व करो। For the love of mockery, for the love of mockery, mockery क्या होता है? मोकरी कहते हैं हकारत के साथ देखना किसी को, यानी किसी को अपने से अपने से नीचा समझना, किसी का मजाक उड़ाना।
तो यहाँ पे मारिया जो है वो यही कह रही है कि अगर तुम लोग चाहते हो ना उसको तुम नीचा दिखा सको, तो उसको नीचा दिखाने के लिए ना जो तुम्हारे अंदर जो लव है उसको नीचा दिखाने का, उसकी खातिर तुम क्या करो कि जाकर उसको ऑब्जर्व करो। For I know this letter will make a contemplative idiot of him. फिर कहती है कि मुझे पता है कि ये जो लेटर मैं उसके रास्ते में फेंकूंगी ना, जो जिसको वो पढ़ेगा, तो ये लेटर जो है ना ये उसको इडियट बना देगा, मतलब बेवकूफ़ बना देगा। और ऐसा वैसा बेवकूफ़ नहीं बल्कि कंटेम्पलेटिव बेवकूफ़। अब कंटेम्पलेटिव का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है गौर फिक्र करने वाला, सोचने वाला। यानी यहाँ पे इसको समझना ऐसे कि मारिया कहना चाह रही है कि वो ये लेटर पढ़ने के बाद ना वो ऐसे मतलब शो करेगा अपने आप को कि जैसे वो बहुत ज़्यादा फिलोसफर है, बहुत ज़्यादा मतलब उसको बातें पता है, जिस तरह से मतलब ज़हीन लोग होते हैं इस तरह की वो एक्टिंग करने की कोशिश करेगा, लेकिन असल में ना वो इडियट होगा। यानी इडियट की तरह हम सबको इडियट लग रहा होगा, लेकिन अंदर से वो अपने आप को मतलब एक फिलोसफर समझ रहा होगा। तो इसलिए मारिया कह रही है कि वो कंटेम्पलेटिव इडियट बन जाएगा। फिर कहती है close in the name of jesting. Close, close का मतलब है छुप जाओ, यानी छुप जाओ in the name of jesting, यानी अगर तुम मजाक करना चाहते हो तो छुप जाओ। अब मे बी जेस्टिंग का मतलब यहाँ पे ये होगा कि जो मजाक का देवता है, मे बी यहाँ पे कोई मजाक का इनका देवता होगा, मतलब प्रैंक का देवता होगा। तो कह रही है कि या अगर देवता नहीं भी है तो यहाँ पे मजाक की बात हो रही है कि मजाक की खातिर ना प्लीज़ मेहरबानी करके छुप जाओ। लाई दाओ देयर, यानी तुम लोग वहाँ पर जाकर लेट जाओ या छुप जाओ। अच्छा, थ्रोज डाउन अ लेटर, ये करने के बाद ना वो क्या करती है कि वो लेटर जो होता है वो वहाँ पर फेंक देती है। For here comes the trout that must be caught with tickling. अच्छा, अब ट्रोट क्या होता है? ट्रोट एक छोटी सी मछली होती है जिसको जो मछुआरा होता है ना, फिशरमैन होता है, वो उसको पता कैसे पकड़ता है, वो पानी के अंदर अपना हाथ डालता है, जब वो मछली आती है ना करीब उसके पास, तो वो अपने हाथों के साथ ना उसके जो गिल्स होते हैं जिससे वो सांस लेती है, उस उसके पास जाके ना मतलब अपनी उंगलियों से वो गुदगुदी करता है उस मछली को, और गुदगुदी करके ना वो उसको पकड़ लेता है। तो यहाँ पे उसी चीज़ का रेफरेंस देते हुए मारिया कह रही है कि वो देखो वो ट्रोट मछली आ रही है जिसको गुदगुदी करके ना हम पकड़ लेंगे, या जिसको हम जब हम गुदगुदी कर, करेंगे ना तो वो पकड़ी जाएगी। और ये कहकर एग्जिट, मारिया वहाँ से चली गई। यानी वो तीनों वहाँ पे बैठे हैं, यानी वो तीनों जो है ना सर टूबे, Sir Andrew और Fabian जो है वो तीनों वहाँ पे बैठे हैं और मारिया जो है वो वहाँ से चली गई है। तो इंटर Malvolio, Malvolio जो है वो इंटर होता है। तो Malvolio की लाइन है वो कहता है, अच्छा अब Malvolio जो है ना इसके बारे में याद रखना कि Malvolio जो है ना वो अब यहाँ पे इंटर हो रहा है तो वो एक्टिंग कर रहा होता है, एक्टिंग भी कर रहा होता है और वो एक तरह से अपने दिमाग में सोच भी रहा होता है ओलिविया के बारे में पहले से ही, लेटर पढ़ने से पहले ही। अच्छा, Malvolio की लाइन वो कहता है 'Tis but fortune all is fortune. अब इस लाइन का मतलब ये है, वो कहता है ये सब कुछ किस्मत है। अब यहाँ पे वो किस चीज़ को फॉर्चून कह रहा है, अपनी किस्मत के बारे में बात कर रहा है कि मतलब मैं जो हूँ ना, जो कि ओलिविया के साथ लव करता हूँ, लेकिन ओलिविया के साथ शादी नहीं कर सकता क्योंकि मैं उसका सर्वेंट हूँ और ओलिविया जो है वो मेरी मालकिन है। तो ये हमारी किस्मत ही है जिसने मुझे स्टीवर्ड यानी एक गुलाम बना दिया और मेरी मतलब जो लवर है या जिसको मैं लव करता हूँ ओलिविया, उसको मेरी मालकिन बना दिया। Maria once told me she did affect me. अच्छा, फिर वो बात याद करता है, कहता है मुझे याद है एक बार ना मारिया ने मुझसे कहा था कि शी, अब यहाँ पे शी वो ओलिविया को कह रहा है कि ओलिविया जो है ना she did affect me, यानी वो मुझे पसंद करती है, यानी मैं उसे अच्छा लगता हूँ। यानी एक बार मारिया ने मुझे बताया था कि ओलिविया जो है वो मुझे पसंद करती है या वो मुझे अच्छा समझती है। And I have heard herself come thus near that should she fancy it should be one of my complexion. अच्छा, फिर आगे कहता है कि अच्छा पहले उन्होंने उसने मारिया का रेफरेंस दिया कि मारिया ने एक बार मुझे कहा था कि ओलिविया जो है वो मुझे पसंद करती है, और फिर कहता है एक बार मैंने खुद भी ओलिविया के पास से सुना था। कम दस नियर का मतलब है एक बार मैंने ना ओलिविया की बात सुनी थी और वो बातों बातों में इस हद तक मतलब गुजर गई थी या उसने इस हद तक कह दिया था कि अगर वो किसी बंदे को मतलब फैंसी, फैंसी का मतलब है कि अगर वो किसी बंदे का मतलब ख्वाब भी देखेगी ना, अप, किसी को अपना हस्बैंड भी चूज़ करना चाहेगी तो it should be one of my complexion, तो वो मेरी तरह ही दिखता होगा। यानी वो कहता है कि मैं मैंने ना एक बार ओलिविया को कहते हुए सुना था कि उसने ना इस हद तक कह दिया था कि अगर वो कभी भी किसी बंदे का ड्रीम देखेगी या उसको हस्बैंड मानेगी ना तो वो मेरी तरह का ही होगा। अच्छा, फिर कहता है Besides, इसके अलावा she uses me with a more exalted respect than anyone else that follows her. अच्छा, फिर कहता है इन सब बातों के अलावा जो मैंने ऊपर की मारिया की बात की और उसके अलावा जो मैंने बात सुनी थी, इन सब बातों के अलावा ये भी सबूत है कि वो जो मारिया है ना वो एक्सेल्टेड रिस्पेक्ट, एक्सेल्टेड का मतलब है थोड़ी सी ज़्यादा, मतलब दूसरों से ज़्यादा रिस्पेक्ट जो है ना वो मुझे देती है। Anyone else that follows her, यानी उसके जितने भी फॉलोअर्स हैं, यानी जितने भी उसके नौकर हैं, उन सबसे ज़्यादा ना वो मुझे रिस्पेक्ट देती है, ये वो यहाँ पे कह रहा है। फिर कहता है what should I think on it, यानी इस चीज़ के बारे में अब मैं क्या सोचूं, यानी ये सारी बातें जो है ये तो इसी तरफ इशारा कर रही हैं कि ओलिविया जो है वो मुझसे प्यार करती है, तो अब इसके बारे में मैं क्या सोचूं, ये तो मतलब साफ साफ जाहिर है कि ओलिविया जो है वो मुझसे प्यार करती है। तो Sir Toby आगे से कहता है, अब ये Sir Toby, अब अब यहाँ पे ना एक चीज़ नोट करना कि Malvolio की लाइंस और बाकी इन तीन कैरेक्टर्स की लाइंस जो हैं वो इस तरह से है, मतलब सीन को थोड़ा सा ध्यान में रखना कि Malvolio जो है वो सामने खड़ा है और ये तीन जो है ये झाड़ियों में छुपे हुए बातें कर रहे हैं आपस में, मतलब मतलब जब भी Malvolio कोई बात करेगा तो उसकी बात के जवाब में ये दोनों जो है ना झाड़ियों में, ये तीनों जो है ये झाड़ियों में छुपे हुए कमेंट पास करेंगे। तो यहाँ पे उसी तरह से Malvolio की बात खत्म हुई तो Sir Toby आगे से कहता है here's an overweening rogue. Overweening यानी मगरूर, यानी अपने ऊपर ज़्यादा ही प्राउड करने वाला, गुरूर करने वाला। तो Sir Toby कह रहा है देखो ये कितना मगरूर है, रोग यानी कमीना, यानी कितना बदजात या कमीना इंसान है जो कि बहुत ज़्यादा गुरूर करता है। तो Fabian आगे से कहता है ओ पीस, यानी Sir Toby चुप हो जाओ कहीं वो हमें सुन ना ले। Contemplation makes a rare turkey of him. अच्छा कंटेम्पलेशन, कंटेम्पलेशन यहाँ पे इसका मतलब मैंने पहले बताया था कि इसका मतलब होता है गौर और फिक्र करना, यानी इस तरह का पोज बनाना या इस तरह शो करना जैसे बंदा ना कोई बहुत ज़्यादा ज़हीन बंदा है और वो कुछ सोच रहा है अल्लामा इकबाल की तरह। तो यहाँ पे Fabian ना ये कहता है कि अब हम इसको देख रहे हैं ना जिस तरह से ये मतलब सोच विचार कर रहा है, तो इसको सोच विचार करता हुआ देख करना मुझे ऐसा लग रहा है कि ये ना रेयर टर्की कुक है। टर्की कुक कहते हैं मोर जो होता है, जो मतलब मेल होता है ना मोर, उसको कहते हैं टर्की कुक। रेयर का मतलब है यानी वो नायाब होगा मे बी, इसलिए वो रेयर कह रहा है।
कि मतलब ये ना जो मोर होता है ना, जो नर मोर होता है, जो मेल मोर होता है, उसकी तरह ये लग रहा है जब ये गौर फिक्र कर रहा है। अच्छा, how he jets under his advanced plumes, plumes पर को कहते हैं, एडवांस्ड यानी फैलाए हुए, जेट्स यानी फैलना, यानी देखो ये किस तरह से अपने फैलाए हुए परों के साथ शेखी बिखेर रहा है। जिस तरह से मोर होता है ना वो अपने परों को फैला फैलाकर मतलब तकब्बुर और गुरूर को शो करता है या फिर थोड़ा सा मतलब प्राउड फील करता है, उसी तरह से यहाँ पे Fabian कह रहा है कि ये भी अपने फैलाए हुए परों को देखो किस तरह से मतलब फैलाकर प्राउड फील कर रहा है। अच्छा, Sir Andrew से कहता है slight I could so beat the rogue. अच्छा, Sir Andrew से कहता है, अब स्लाइट जो है ना ये एक तरह का एक्सप्रेशन है, जब हम कहते हैं ना यानी कसम से मैं तो इसको मतलब ऐसा कर दूंगा या वैसा कर दूंगा, तो यहाँ पे Sir Andrew जो है वो भी यही कह रहा है कि by God I could so beat the rogue, यानी कसम से मैं ना इसको बहुत ज़्यादा मारूंगा जैसा ये कर रहा है। अच्छा, Sir Toby से कहता है पीस आई से, यानी मैंने कहा चुप हो जाओ। Sir Andrew को वो कह रहा है कि मतलब आहिस्ता बोलो या फिर चुप हो जाओ, वो सुन लेगा हमें। तो Malvolio कहता है टू बी काउंट Malvolio. अच्छा, अब यहाँ पे ऊपर वाली जो Malvolio की लाइन थी ना जहाँ से उसने छोड़ा उसके साथ इसको जोड़ के यहाँ पे इसका मीनिंग निकालो। Malvolio ने कहा था what should I think on it, यानी ऊपर उसने कहा ना कि ये सब कुछ जो है मतलब मारिया जो है उसने मुझे बताया कि ओलिविया जो है वो मुझसे प्यार करती है, और मैंने खुद भी सुना था कि वो कहती थी कि अगर उसने किसी के बारे में ड्रीम किया भी ना तो वो मेरी तरह का ही होगा, उसके अलावा वो मुझे इज्जत भी देती है, तो इन सब का मैं क्या सोचूं। वो आगे फिर कहता है कि मैं यही सोचूंगा कि मतलब मैं जो हूँ ना वो काउंट Malvolio हूँ, यानी कि मैं बहुत जल्द ना काउंट Malvolio जो है वो बन जाऊंगा। काउंट क्यों? क्योंकि ओलिविया जो है वो काउंटेस है, तो जब ये उसका हस्बैंड हो जाएगा तो ये भी काउंट हो जाएगा, तो इसलिए कह रहा है कि मैं बहुत जल्द उसका हस्बैंड हो जाऊंगा, उससे शादी कर लूंगा और काउंट Malvolio बन जाऊंगा। तो Sir Toby फिर से कहता है ओ रोग, ये मतलब कितना कमीना है। तो Sir Andrew कहता है पिस्टल हिम, पिस्टल हिम, यानी अगर मेरे पास बंदूक हो ना या पिस्टल वगैरह हो तो मैं इसको गोली मार दूं, ये इस तरह की हरकतें कर रहा है। तो Sir Toby कहता है पीस पीस, यानी रुक जाओ, चुप हो जाओ, खामोश हो जाओ। अच्छा, एक चीज़ ना यहाँ पे नोट करना कि थोड़ी थोड़ी देर बाद ना ये सभी बातें करेंगे, मतलब सबकी लाइंस आएंगी, मतलब Sir Toby जो है वो भी इसको बुरा भला कहेगा, Sir Andrew भी कहेगा, और जो Fabian है वो भी इसको बुरा भला कहेगा। लेकिन जैसे ही इन तीनों में से कोई एक मतलब उसके उसके ऊपर कमेंट पास करेगा ना तो बाकी दो जो होंगे वो उसको चुप करवाएंगे। तो फिर Malvolio कहता है there is example for it, the lady of Strachey married the yeoman of the wardrobe. अच्छा, अब यहाँ पे ना उसने पहले कहा Malvolio ने कि मैं ना बहुत जल्द काउंट Malvolio बन जाऊंगा, यानी ओलिविया से शादी कर कर लूंगा। अब इस चीज़ को प्रूव करने के लिए, वेरीफाई करने के लिए ना वो खुद को तसल्ली देने के लिए एक एग्जाम्पल दे रहा है कि मेरे पास ना एक एग्जाम्पल भी है इस तरह इस तरह की, जिसके अंदर एक अमीर लड़की ने एक गरीब नौकर के साथ शादी की थी। अब यहाँ पे वो एग्जाम्पल दे रहा है कि एक स्ट्रेची मतलब एक लड़की का नाम होगा मे बी। अब यहाँ पे मतलब कोई कंफर्म नहीं है कि इस चीज़ की तरफ रेफरेंस दिया है, ये एक मतलब फर्जी कैरेक्टर है जिसका यहाँ पे नाम यूज़ हुआ है स्ट्रेची, यानी ये एक मालदार औरत थी जिसने अपने नौकर योमन, योमन जो था ना जो कि उसके कपड़ों को डील करता था, वार्डरोब यानी जो कि उसके कपड़ों को डील करता था या उसके कपड़ों को सेट वगैरह करता था, उसका नौकर था स्ट्रेची का, उसके साथ स्ट्रेची ने शादी कर ली थी। ये वो एग्जाम्पल देता है Malvolio। तो फिर आगे Sir Andrew कहता है Fie on him Jezebel. अच्छा, फाई ऑन हिम यानी शर्म आनी चाहिए इस बंदे को, यहाँ पे वो Malvolio को कह रहा है। फिर जेजबल, अब जेजबल जो है ना ये एक वर्ड है जो कि यूज़ किया जाता है किसी को कर्स देने के लिए, किसी को बुरा भला कहने के लिए। अच्छा, जेजबल जो था ना ये एक वैसे कैरेक्टर था, ये मतलब रियल लाइफ एक कैरेक्टर थी, ये एक औरत थी, यानी जो कि एक किंग था, किंग ऑफ इजराइल, जिसका नाम था आहद, उसकी ये बीवी थी जो कि अपने मतलब टॉर्चर के लिए, अपने जुल्म के लिए बहुत ज़्यादा मतलब फेमस थी। तो उसको, उसको उसका मतलब नाम यहाँ पे यूज़ करके ना Sir Andrew जो है वो Malvolio को कह रहा है कि ये जेजबल है। अब जेजबल यहाँ पे Sir Andrew ने Malvolio को कह तो दिया, लेकिन यहाँ पे ना मे बी ये भी हो सकता है कि जो Sir Andrew है ना उसको ये भी नहीं पता कि जेजबल जो था वो एक औरत थी, यानी जेजबल एक औरत थी ना कि एक आदमी था, क्योंकि वो एक आदमी के साथ उसको मतलब कंपेयर कर रहा है, या एक औरत वाली जो मतलब कहावत है या एक शराब जो है वो एक आदमी को दे रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे फिर से जो Sir Andrew है ना उसकी कम अकली का जो हमें अंदाज़ा है वो यहाँ से हो जाता है कि इसको इतना भी नहीं पता कि जेजबल जो थी वो एक औरत थी, उसके साथ कंपेयर कर रहा है Malvolio को Sir Andrew यहाँ पे। तो Fabian फिर से कहता है ओ पीस नाउ, देखा फिर से Sir Andrew ने बात की तो Fabian ने कह दिया मतलब चुप हो जाओ। Now he is deeply in, यानी अब ये अपनी बातों में पूरी तरह से डूबा हुआ है। Look how imagination blows him, यानी देखो किस तरह से ये जो जब चीज़ें इमेजिन कर रहा है तो किस तरह से इसकी इमेजिनेशन जो है वो इसको बहुत ज़्यादा ऊपर उठा रही है, यानी इसकी इमेजिनेशन जो है वो इसको कितना और ज़्यादा बढ़ावा दे रही है, ये वो यहाँ पे कह रहा है। तो फिर Malvolio कहता है having been three months married to her sitting in my state. तो यहाँ पे Malvolio जो है ना उसने अपना एक फैंसी मतलब इमेजिनेशन जो है ना वो शुरू कर दी। यहाँ पे वो कहता है मेरी जो है ना ओलिविया के साथ शादी को तीन महीने हो चुके हैं और सिटिंग इन माई स्टेट, और मैं जो हूँ ना ओलिविया के साथ अपनी स्टेट के अंदर, यहाँ पे स्टेट का मतलब रियासत भी हो सकता है, लेकिन स्टेट का मतलब यहाँ पे मतलब अपीयरेंस भी है। स्टेट का मतलब है यानी जिस तरह से एक काउंट होता है उसके कपड़े होते हैं, शाही कपड़े होते हैं, और वो जिस तरह से बन ठन के बैठा होता है उसी तरह से मैं भी ओलिविया के साथ बैठा हुआ होऊंगा। मतलब ओलिविया के साथ मेरी शादी हो गई है और उसको तीन माह गुजर चुके हैं, मैं जो हूँ ना वो अब काउंट बन के बैठा हुआ हूँ। अच्छा, Sir Toby फिर से कहता है oh for a stone bow to hit him in the eye, यानी फिर Sir Toby कहता है ओ काश मेरे पास ना स्टोन बो हो। स्टोन बो गुलेल को कहते हैं, जिसमें पत्थर डाल के ना मारते हैं, गुलेल को कहते हैं स्टोन बो। तो Sir Toby कहता है काश मेरे पास ना गुलेल होती, मैं इसकी आंख फोड़ देता। तो Malvolio कहता है calling my officers about me. अच्छा, फिर से अब वो अब वो अपनी इमेजिनेशन को कंटिन्यू करेगा आगे। तो Malvolio कहता है कि जब मैं वहाँ पर मतलब बैठा हुआ होऊंगा ना काउंट बन के, तो मैं क्या करूँगा कि अपने ऑफिसर्स जो हैं उनको बुलाऊंगा in my branched velvet gown. अच्छा, ब्रांच्ड वेलवेट गाउन का क्या मतलब है कि जो उसने मतलब एक ड्रेस पहना हुआ होगा ना काउंट वाला, वो वेलवेट का ड्रेस होगा, और ब्रांच्ड का मतलब है कि उसके ऊपर मतलब फूल वगैरह बने हुए होंगे। अच्छा, मैंने वो फूलों वाला मतलब वेलवेट का ड्रेस पहना हुआ होगा और मैं अपने नौकरों को बुलाऊंगा Come from a day bed, जब मैं नींद पूरी करने के बाद, डे बेड का मतलब है अपने बिस्तर से मतलब वहाँ पर आया हुआ होऊँगा, where I have left Olivia sleeping, यानी जब मैं ओलिविया को पीछे मतलब सोता हुआ छोड़कर अपने बेड से उठकर वहाँ पर अपने दरबार में या अपने मतलब हॉल में आऊँगा और वहाँ पर आकर मैं अपने नौकरों को बुलाऊँगा अपने वेलवेट वाले ड्रेस के अंदर जिसके ऊपर पत्ते वगैरह या फूल बने हुए होंगे। अच्छा, फिर सर टूबे कहता है फायर एंड ब्रिमस्टोन, ये भी एक तरह का श्राप है, मतलब श्राप देने के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। उसके अलावा ये बाइबल का अंदर का भी एक रेफरेंस है। बाइबल के अंदर ना जो गॉड का रैथ होता है, गुस्सा होता है, उसको भी मतलब शो करने के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है, फायर एंड ब्रिमस्टोन, जो कि मतलब बहुत ज़्यादा गुस्से को शो करता है कि यानी बर्बाद हो जाए ये आदमी। तो Fabian आगे से कहता है ओ पीस पीस, यानी चुप हो जाओ सर टूबे, क्या मसला है तुम्हें, चुप क्यों नहीं हो रहे। फिर Malvolio कहता है and then to have the humour of state. अच्छा, फिर आगे से Malvolio कहता है कि जब मैं अपने मतलब नौकरों को बुला लूँगा ना, फिर मैं क्या करूँगा कि to have the humour of state, यानी जो मेरी स्टेट होगी ना, जो मेरी हालत होगी, जो मेरा रैंक होगा, रुतबा होगा, क्योंकि उस टाइम ना मैं एक काउंट की हैसियत से वहाँ पर बैठा हुआ होऊंगा, तो इसलिए एक काउंट होने के नाते ना, मतलब एक अपर लेवल का हाई रैंक का बंदा होने के नाते मैं क्या करूँगा कि मतलब उसी रैंक के अंदर आऊँगा, यानी अपने आप को उसी आदमी की तरह ढाल लूँगा। यानी जिस तरह से काउंट जो होते हैं ना, वो जिस तरह का उनके एक्सप्रेशन होते हैं, जिस तरह की उनकी फीलिंग्स या इमोशंस होते हैं, वही इमोशंस या फीलिंग मैं शो करूँगा, यानी अपने नौकरों को बुला कर ना उसी तरह से मैं उनके साथ ट्रीट करूंगा जिस तरह से एक काउंट जो होता है वो ट्रीट करता है। And after a demure travel of regard. अच्छा, डेम्योर, डेम्योर कहते हैं आ, मतलब मॉडेस्ट वे के अंदर, यानी एक मतलब इखलाक वाले, यानी अच्छे बिहेवियर के अंदर ट्रैवल, ट्रैवल कहते हैं गेज, यानी नज़रों को घुमाना, ऑफ रिगार्ड, रिगार्ड यानी एड्रेस करते हुए, किसी को बुलाते हुए। Telling them I know my place. अच्छा, मैं क्या करूंगा कि जब मेरे वहाँ पर नौकर आ जाएंगे ना, तो मैं अपनी जो स्टेट है उसके ह्यूमर को बरकरार रखते हुए, यानी एक काउंट को जिस तरह से होना चाहिए ना, उस तरह की स्टेट के अंदर, उस तरह की हालत के अंदर अपने आप को ढाल कर, अपने आप को कन्वर्ट करके ना, मैं क्या करूंगा कि मैं एक मतलब अच्छे इखलाक के अंदर, अच्छे बिहेवियर के अंदर ना अपनी नज़रों को उन लोगों को बुलाने के लिए घुमाऊंगा उनकी तरफ, और उनसे कहूंगा कि मुझे पता है कि मेरी क्या प्लेस है, यानी मुझे पता है कि मैं तुम सब लोगों का मालिक हूँ, आका हूँ, काउंट हूँ, as I would they do theirs, इसलिए मैं वही करूँगा जो मेरा काम है और तुम लोग वही करोगे जो तुम्हारा काम है। ये यहाँ पे Malvolio कह रहा है कि मैं उन लोगों से कहूँगा, किनको, जो नौकर होंगे जिनको मैं बुलाऊंगा। To ask for my kinsman Toby. अच्छा, ये कहकर ना मैं उन नौकरों को कहूँगा कि मेरा जो किन्समैन है, अब यहाँ पे इसका किन्समैन तो नहीं है, यहाँ पे वो क्यों कह रहा है कि मेरा जो किन्समैन है टूबे, सर टूबे जो है ना वो ओलिविया का रिश्तेदार है, ना कि Malvolio का। लेकिन अब Malvolio जो है वो अपने ख्यालों में ओलिविया से शादी करके बैठा हुआ है, तो इसलिए जो अब ओलिविया का रिश्तेदार होगा वो एक तरह से Malvolio का भी रिश्तेदार होगा, इसलिए वो यहाँ पे कह रहा है कि मेरा जो मतलब कज़न या जो रिश्तेदार सर टूबे है उसको बुलाने के लिए मैं अपने नौकरों को कहूँगा। अच्छा, फिर Sir Toby कहता है बोल्ट्स एंड शैकल्स, ये भी मतलब एक तरह की कर्स है, मतलब एक तरह का श्राप है या किसी को बुरा भला कहने के लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है। वर्ड लिस्ट का मीनिंग क्या होता है? बोल्ट्स का मतलब होता है कुंडी, जो कि दरवाजे की कुंडी होती है, और शैकल्स, शैकल्स का मतलब होता है हथकड़ी, जो हथकड़ी लगाई जाती है चोरों को या थीव्स वगैरह को। Sir Toby कह रहा है कि ये मतलब अब हद से बढ़ रहा है, ये जो काम कर रहा है ना ये हद से बढ़ रहा है। तो Fabian फिर से कहता है ओ peace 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 now now, यानी बस खुदा के लिए चुप हो जाओ। मतलब वो बार बार उसको चुप होने को कह रहा है कि मतलब चुप हो जाओ। वो भी बेचारा कैसे चुप हो, वो जो अब Malvolio जो है वो बातों बातों में मतलब उसकी बजा रहा है, सॉरी मतलब उसको बुरा भला कह रहा है। तो Malvolio फिर कहता है seven of my people with an obedient start make out for him. अच्छा, अब मेरे वो जो नौकर होंगे ना जिनको मैं बुलाऊंगा वो सात लोग होंगे, और विद एन ओबीडियंट स्टार्ट, और वो जल्दी से ना मेरा हुक्म मानने के लिए क्या करेंगे, मेक आउट फॉर हिम, वो जल्दी से ना मतलब क्योंकि मैंने उनको कहा होगा कि जाओ Sir Toby को बुला कर लाओ, तो वो जल्दी से ना मतलब Sir Toby को बुलाने के लिए और मेरा हुक्म मानने के लिए वहाँ से जल्दी जल्दी निकल जाएंगे। अच्छा, जब वो वहाँ से निकल जाएंगे तो क्योंकि मैं वहाँ पर बैठा हूँगा तो मैं अब यहाँ पे Malvolio जो है ना आगे वाली लाइन के अंदर यहाँ पे वो बताएगा कि जब मैं वहाँ पर अपने नौकरों को कहूँगा कि मतलब तुम Sir Toby को बुला कर लाओ, और जब वो बुलाने के लिए चले जाएंगे तो मैं वहाँ पर बैठा हुआ उसका इंतज़ार कर रहा हूँ ना Sir Toby का, तो मैं अब वहाँ पर बैठा कैसे एक्सप्रेशन शो कर रहा हूँ ये वो यहाँ पे बता रहा है Malvolio। तो वो कहता है जब तक वो बुलाने के लिए जाएंगे ना मेरे नौकर Sir Toby को, तो मैं क्या कर रहा हूँ वहाँ पे बैठ के आई फ्रॉन the while, तब तक ना बैठ के ना मैं माथे के ऊपर तेवरियां चढ़ा रहा हूँ। जब जब बंदा गुस्से में होता है ना, किसी से नाराज़ होता है, तो जिस तरह से उसके माथे के ऊपर बल बनते हैं, एक्सप्रेशन उसके चेंज होते हैं माथे के ऊपर, तो उसको यहाँ पे फ्रॉन कहते हैं, यानी तेवरी चढ़ाना, माथे के ऊपर जो बल आ जाते हैं ना उसको कहते हैं तेवरी चढ़ाना। तो यहाँ पे वो ये कहता है तब तक मैं क्या करूँगा कि मैं ना मतलब माथे के ऊपर बल बनाऊंगा यानी तेवरी चढ़ाऊंगा, and perchance wind up my watch, और या फिर मैं ये भी कर सकता हूँ कि जब मैं वहाँ पे बैठा हुआ हूँ उसका इंतज़ार कर रहा हूँ तो जो मैंने घड़ी पहनी हुई होगी उसको मैं विंड अप करूँगा यानी उसको घुमाऊंगा। अच्छा, और play with my some rich jewel, jewel यानी ज्वेलरी को कहते हैं। अब यहाँ पे ये जो डैश है ना ये हमें बहुत कुछ यहाँ पे बताती है। ये जो डैश है ना इसका जो मीनिंग है ना वो बताने से ज़्यादा करके दिखाने में शो होगा, लेकिन I am sorry कि मैं यहाँ पे करके नहीं दिखा सकता, नहीं तो मैं आपको शो करके दिखाता वो यहाँ पे इसका एक्सप्रेशन का मीनिंग क्या है। यहाँ पे Malvolio जो है ना वो अब इसको समझने की कोशिश करना, Malvolio जो है ना वो कह रहा है कि मैं ना पहले, वो कहता है कि मैं ना ऐसे बैठा हुआ होऊंगा और अपने माथे के ऊपर ना बल बना रहा होऊंगा यानी तेवरी चढ़ा रहा होऊंगा, या फिर मैं अपनी घड़ी जो है उसको घुमा रहा होऊंगा। फिर वो कहता है या फिर मैं खेल रहा होऊंगा किसके साथ। अच्छा, अब यहाँ पे वो कुछ कहने वाला होता है वो ना, अब यहाँ पे जब कहता है ना कि मैं खेल रहा होऊंगा, ये कहने के बाद ना आपको पता होगा कि हमने पहले भी डिस्कस किया था Malvolio जो है ना उसके गले के अंदर ना एक चेन है जो कि उसके मतलब नौकर होने को जाहिर करती है, या उस टाइम के जो नौकर होते थे ना उनके गले के अंदर एक चेन होती थी जो कि शो करती थी कि ये मालिक का फेवरेट नौकर है। तो इसी तरह से एक चेन जो है वो स्टीवर्ट के गले में है। तो अब जब वो इमेजिन कर रहा था अपने आप को एक मतलब हाई रैंक का बंदा इमेजिन कर रहा था, ओलिविया का हस्बैंड इमेजिन कर रहा था, लेकिन उसकी जो सोच थी ना वो अभी भी छोटी थी। यानी वो सोच रहा था काउंट बनने का, यानी ओलिविया का हस्बैंड बनने का सोच रहा था, लेकिन सोच उसकी अभी भी छोटी थी। यहाँ पे वो कहता है प्ले विद माई, यानी अभी वो कहने ही वाला था कि या फिर जब मैं बैठा हुआ होऊंगा ना तो वो जो मेरे मतलब गले के अंदर ये जो मतलब एक चेन है इसके साथ मैं खेल रहा हूँ, तो अभी ये कहना ही वाला था, मतलब अभी इसने कहना ही था कि मैं ना वो चेन के साथ खेल रहा हूँ, तो अचानक इसको याद आता है अरे मैं तो मतलब वो इमेजिन कर रहा था कि मैं तो ओलिविया का हस्बैंड हूँ, तो उसका हस्बैंड होने के नाते जब मैं हस्बैंड बन जाऊंगा तब तो मेरे गले में ये चेन नहीं होगी, तो फिर मैं क्यों इमेजिन कर रहा हूँ कि मैं इस, इस चेन के साथ खेल रहा हूँ, तब ये चेन नहीं होगी बल्कि तब मेरे पास क्या होगी कि अमीर लोग जो ज्वेलरी पहनते हैं ना वो वाली ज्वेलरी मेरे पास होगी। तो इसलिए वो कहता है, पहले वो कहता है कि मैं ना वो जो मतलब मेरे गले के अंदर ये जो चेन है इसके साथ खेल रहा हूँ, फिर अचानक उसको याद आता है अरे मैं तो मतलब अमीर आदमी अपने आप को इमेजिन कर रहा हूँ, फिर कहता है नहीं नहीं मैं इसके साथ नहीं खेल रहा हूँ, बल्कि मेरे पास एक अमीरों वाली ज्वेलरी होगी जिसके साथ मैं खेल रहा हूँ। अच्छा, फिर कहता है टूबे अप्रोचेस, इतने में क्या होगा कि सर टूबे वहाँ पर आ जाएगा, कर्टिसाइजेस देयर टू मी, और वहाँ पर जब वो मेरे पास आएगा ना, कर्टिसाइज का मतलब होता है बो, यानी झुकना, यानी एहतरामन झुकना, किसी को इज्जत देने के लिए जो झुकता है ना बंदा, बादशाह सलामत के आगे भी जिस तरह से झुकता है, तो यहाँ पे वो यही इमेजिन कर रहा है, यानी जब मेरे नौकर जो है वो उसको बुला कर लाएंगे तो सर टूबे जब मेरे पास आएगा तो वो मेरी इज्जत करने के लिए मेरे सामने झुकेगा। अच्छा, जब सर टूबे जो है उसने सुना ये, वो आगे से कहता है शैल दिस फेलो लिव, यानी क्या इस बंदे को जिंदा रहना चाहिए, मैं तो इसको मार दूंगा, यानी जो ये मेरी बदनामी कर रहा है या बेइज्जती कर रहा है ना अपनी इमेजिनेशन के अंदर, दिल करता है इसको मार दूं मैं। तो Fabian फिर से कहता है thou our silence be drawn from us with cords yet peace. अब यहाँ पे जो Fabian है ना वो फिर से उसको कहना चाह रहा है कि चुप हो जाओ, लेकिन उसके कहने का तरीका, उसके कहने का अंदाज़ ये है कि वो एक मतलब रेफरेंस दे रहा है, एक पुराने इवेंट के साथ ना एल्यूड कर रहा है, जिसको एल्यूड कहते हैं कि मतलब जब राइटर जो होता है वो किसी और वर्क के साथ या किसी मतलब हिस्ट्री के अंदर कोई इवेंट हुआ होता है जिसका रेफरेंस अपने वर्क के अंदर देता है तो उसको एल्यूजन कहते हैं। तो यहाँ पे Fabian जो है वो भी यहाँ पे एक एल्यूजन यूज़ कर रहा है और एल्यूजन यूज़ करके यहाँ पे सर टूबे को कहने की कोशिश कर रहा है कि मेहरबानी करके चुप हो जाओ। तो यहाँ पे वो कह रहा है कि सर टूबे अगर लोग जो है ना वो हमें एक मतलब घोड़ा गाड़ी जो है उससे बांध दें, यानी हमारे दोनों साइडों के ऊपर, यानी दाएं हाथ के ऊपर यानी राइट हैंड के ऊपर और लेफ्ट हैंड के ऊपर दो घोड़ा गाड़ियां हों और हमारे दोनों हाथों को यानी दाएं हाथ को और बाएं हाथ को एक एक घोड़ा गाड़ी के साथ बांधा हुआ हो और दोनों घोड़ों घोड़ा गाड़ियां जो हो ना वो ऑपोजिट डायरेक्शन के अंदर चल रही हों और हमें इतना ज़्यादा मतलब टॉर्चर किया जा रहा हो, तब भी हमें अपना साइलेंस जो है मतलब जो हमारी खामोशी है उसको नहीं छोड़ना चाहिए। और वो टॉर्चर क्यों किया जा रहा हो? वो टॉर्चर इसलिए किया जा रहा हो ताकि हम कुछ बोलें, यानी हमसे हमारा साइलेंस जो है वो छीना जा रहा हो, लेकिन हम फिर भी मतलब उस साइलेंस को ना तोड़ें। यानी यहाँ पे ना आप अंदाज़ा लगा लें कि Fabian जो है वो कितनी बड़ी एग्जांपल यूज़ कर रहा है मतलब उसको खामोश करवाने के लिए सर टूबे को कि खामोश हो जाओ। अब ये भी एक हिस्ट्री का एक रेफरेंस है, कौन सा रेफरेंस है वो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। एक कैरेक्टर था जिसका नाम था मैटस फफीटियस।
जो कि उस जिसके साथ ये हुआ था, यानी उसके दोनों हाथों को ना घोड़ा गाड़ी के साथ बांध कर इस तरह से मतलब खींचा गया था, उसके साथ ये हुआ था। और क्यों हुआ था कि वो ना एक बादशाह जो था उसकी फ़ौज के अंदर मतलब एक सोल्जर था और उसको गद्दार कहा गया था, और गद्दारी की बेसिस के ऊपर ना उसका जो बादशाह था जिसका नाम था टलस हेस्टीलियस, उस बादशाह ने हुक्म दिया था कि इसको मतलब ये वाली सज़ा दी जाए। तो उस चीज़ का रेफरेंस जो है वो यहाँ पे दिया जा रहा है। फिर Malvolio की लाइन है, वो कहता है I extend my hand to him thus. Malvolio जो है ना वो फिर इमेजिन करता है कि जब सर टूबे जो है वो मेरे पास आएगा ना तो मैं अपना हाथ जो है ना वो उसकी तरफ बढ़ाऊंगा, क्वेंचिंग माई फेमिलियर स्माइल। तो जिस तरह से आम रूटीन के अंदर मैं मुस्कुराता हूँगा ना, मैं अपनी उस मुस्कुराहट को क्वेंच यानी छोड़ दूंगा या अपने आप से खींच लूंगा। With an austere regard of control. Austere कहते हैं स्ट्रिक्ट, यानी स्ट्रिक्टनेस शो करने के लिए, यानी मेरी जो आम रूटीन के अंदर स्माइल होती है ना उसको मैं छीन लूंगा और अपने स्ट्रिक्ट यानी सख्त बिहेवियर को शो करने के लिए उसकी तरफ हाथ बढ़ाऊंगा। किसकी तरफ? सर टूबे की तरफ। तो सर टूबे आगे से कह रहा है and does not Toobie take your blow on the lips then. अच्छा सर टूबे आगे से कह रहा है अच्छा जब तुम हाथ बढ़ाओगे तो क्या सर टूबे जो है वो आगे से तुम्हें मुक्का नहीं मारेगा? मतलब Malvolio जो है वो कह रहा है कि मैं अपना हाथ आगे बढ़ाऊंगा और अपनी स्माइल जो है उसको शो नहीं करूंगा, बल्कि स्ट्रिक्ट बिहेवियर जो है ना वो सर टूबे को शो करूंगा। और सर टूबे आगे से फिर जब ये सुनता है वो कहता है और हाँ आगे से सर टूबे क्या करेगा, वो तुम्हारे मुंह के ऊपर यानी तुम्हारे होंठों के ऊपर मुक्का मारेगा। अच्छा Malvolio फिर कहता है सेइंग, और मैं सर टूबे से कहूंगा cousin Toobie my fortunes having cast me on your Nicey give me this prerogative of speech. अच्छा फिर कहता है मैं सर टूबे से कहूंगा कि कज़न टूबे यानी मेरे कज़न टूबे, माई फॉर्चून्स मेरी किस्मत जो है ना, having cast me on your Nicey कि मेरी किस्मत जो है उसने तुम्हारी नाइसी यानी भतीजी जो है उसके साथ मेरा रिश्ता किया है, यानी मेरी किस्मत के अंदर लिखा था कि मैं मेरी तुम्हारी भतीजी के साथ शादी होगी, मैं उसका काउंट बनूंगा। Give me this prerogative of speech यानी उस चीज़ ने, यानी ये जो मेरा तुम्हारी भतीजी के साथ रिश्ता है ना, इस चीज़ ने मुझे क्या दिया है कि राइट दिया है, इतना हक दिया है। किस चीज़ का? प्रेरोगेटिव ऑफ स्पीच, यानी प्रेरोगेटिव कहते हैं हक को, यानी एक ऐसी चीज़, एक ऐसा राइट जो कि एक स्पेसिफिक आदमी के लिए होता है। वो जो चीज़ होती है ना कि एक बंदा जो है वो इतनी देर से मतलब लगा हुआ है लाइन में, तो उसका हक है पहले जाने का, तो वो जो हक होता है ना एक तरह का, उस हक की यहाँ पे बात कर रहा है, उस राइट की यहाँ पे Malvolio बात कर रहा है कि तुम्हारी भतीजी के साथ मेरा रिश्ता हुआ है, इसलिए मेरे पास ये हक है कि मैं तुम्हें तुम्हारे साथ ये स्पीच करूँ जो कि मैं कहने वाला हूँ। तो सर टूबे कहता है व्हाट व्हाट यानी जल्दी जल्दी कहो, क्या बकवास करने वाले हो तुम। तो Malvolio कहता है you must amend your drunkenness, यानी सर टूबे। अच्छा अब यहाँ पे यार मुझे बार बार समझाना पड़ता है, और अगर आप लोग समझ भी गए हैं और थोड़ा सा बोर हो रहे हैं मेरी इन बातों से, लेकिन बार बार कुछ लोग होते हैं जो कि आ, मतलब उन उनके ना एक कनेक्शन जो होता है वो चल रहा होता है ऊपर से, वो टूट जाता है। तो बार बार मुझे बताना पड़ता है कि यहाँ पे सर टूबे और Malvolio की जो लाइंस है ना ये आमने सामने नहीं है। सर टूबे जो है वो झाड़ियों में छुपा हुआ है और Malvolio की बातें सुन रहा है, यानी Malvolio जो भी कर रहा है तो झाड़ियों में छुपा हुआ सर टूबे जो है वो उसकी बातों पर रिएक्ट कर रहा है और Malvolio जो है वो Sir Toby, Fabian, Sir Andrew इन तीनों में से किसी की बात सुन नहीं सकता और ना ही इनको देख सकता है। तो Malvolio आगे से कहता है तुम्हें मतलब सर टूबे तुम्हें ना शराब को छोड़ना होगा, यानी ये जो तुम शराबी बने हुए हो ना, शराब पीते हो, इसको छोड़ना होगा। तो सर टूबे कहता है आउट स्कैब, यानी दफ़ा हो जाओ यहाँ से स्कैब। अब स्कैब क्या होता है, जब आपको कोई चोट लगती है ना तो उस चोट को जब ठीक होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो उस टाइम के अंदर जब आपका वो कट लगा होता है उस कट के ऊपर ना एक लेयर सी आ जाती है जो वो क्या करती है कि उस वाउंड को प्रोटेक्ट करती है और आहिस्ता आहिस्ता वो जो ज़ख़म होता है वो जुड़ जाता है। तो वो जो लेयर होती है ना जो ज़ख़म के ऊपर आकर उसको प्रोटेक्ट करती है और उसको ठीक करती है, उसको स्कैब कहते हैं। तो यहाँ पे सर टूबे कह रहा है आउट स्कैब, यानी दफ़ा हो जाओ। स्कैब यानी वाउंड के ऊपर वाली लेयर दफ़ा हो जाओ, तुम मतलब इतने घटिया हो जिस जितनी घटिया वो वाउंड की लेयर होती है।
फिर Fabian कहता है नहीं नहीं पेशेंस यानी सब्र करो सर टूबे, और we break the sinews of our plot, यानी सब्र करो नहीं तो क्या होगा कि अगर तुम्हारी आवाज़ जो है वो Malvolio ने सुन ली तो हमारा जो प्लॉट है, हमने जो साजिश की है, हमने जो प्लान बनाया है ना, उसकी सी न्यूज़, सी न्यूज़ कहते हैं स्ट्रेंथ को, यानी उसकी ताकत जो है वो मतलब ख़राब हो जाएगी, ज़ाया हो जाएगी, यानी हमारा प्लान बर्बाद हो जाएगा। तो फिर Malvolio कहता है besides you waste the treasure of your time with a foolish knight. अब वो जो Malvolio है वो साइड पे अपनी बातें किए जा रहा है, यानी अपनी इमेजिनेशन में खोया हुआ है। पहले उसने कहा कि मतलब जब वो मेरे पास आएगा तो मैं उसको कहूँगा कि सर टूबे तुम शराब जो है वो छोड़ दो। फिर कहता है इसके अलावा मैं उसको ये कहूँगा कि मतलब तुम जो हो वो अपना वक्त जो है, यानी ट्रेजर ऑफ योर टाइम, यानी तुम्हारा जो इतना कीमती वक्त है जो कि मतलब किसी ख़जाने की तरह कीमती वक्त है, उसको तुम एक बेवकूफ़ नाइट के साथ ज़ाया कर रहे हो। अच्छा, अब वो नाइट कौन है वो आगे हमें पता चलेगा। तो Sir Andrew कहता है that's me, I warrant you. तो Sir Andrew जो है वो फट से बोलने लग गया, कहता ये मेरी बात कर रहा है, मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ ये मेरी बात कर रहा है। यानी फुलिश नाइट का जो वर्ड यूज़ किया ना Malvolio ने, तो Sir Andrew जो है वो कह रहा है कि ये फुलिश नाइट इसने मुझे कहा है, मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ। यानी यहाँ पे भी वो कंफर्म कर रहा है अपनी बेवकूफ़ी कि मतलब चलो अब उसने कह ही दिया तो तुम कंफर्म तो ना करो। तो फिर Malvolio कहता है वन Sir Andrew, यानी अब यहाँ पे Malvolio ने उसका नाम भी ले लिया कि हाँ, यानी पहले उसने कहा कि तुम अपना वक्त जो है ना वो एक बेवकूफ़ नाइट के साथ ज़ाया कर रहे हो। तो फिर Malvolio कहता है उसका नाम है Sir Andrew, यानी तुम Sir Andrew के साथ अपना टाइम ज़ाया कर रहे हो। तो Sir Andrew कहता है I knew, मुझे पता था, it was I, यानी ये मैं ही था। For many do call me fool, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो कि मुझे बेवकूफ़ ही कहते हैं, यानी बहुत से लोग मुझे बेवकूफ़ कहते हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है। Malvolio जो होता है ना सीइंग द लेटर, अभी वो अपनी इमेजिनेशन के अंदर ही होता है तो वो अचानक वो लेटर देख लेता है जो कि Maria ने गिराया था। तो लेटर देखने के बाद वो कहता है What employment have we here. अच्छा, अब ये बंदा जो है ना ये लेटर देखने के बाद भी अपने कैरेक्टर से बाहर नहीं निकला। यहाँ पे जो एम्प्लॉयमेंट का वर्ड है ना ये हमें शो करता है इसकी, इसके स्टेटस को कि ये यहाँ पर ख़ुद को अभी भी अपना मतलब हाई रैंक वाला बंदा यानी एक एज अ काउंट समझ रहा है। इसको अपने दिमाग में मतलब इमेजिन करने की कोशिश करना इस लाइन को, मतलब ये अचानक ना मतलब इमेजिन कर रहा था सब कुछ, अचानक इसको ना ख़त नज़र आया। तो जैसे आम बंदा हो ना जो कि इसी की तरह इमेजिन कर रहा हो और थोड़ा सा बेवकूफ़ भी हो, तो वो क्या करेगा, वो कहता है कि ओफो अब ये मुझे क्या उठाना पड़ेगा, मतलब ये भी मतलब वो अपने आप एक जहमत समझ रहा है, मतलब एक बुरी चीज़ समझ रहा है इस ख़त को उठाने के लिए भी, मतलब इतना वो अपने आप को शाही समझ रहा है कि ये जो मैं ख़त उठाऊंगा ये भी मेरे शान के ख़िलाफ़ है, लेकिन मुझे उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट का वर्ड जो है ये शो कर रहा है कि ये अभी भी उस इमेजिनेशन के अंदर ही है और उस इमेजिनेशन के अंदर रहते हुए ये कह रहा है कि ओफो अब ये क्या चीज़ है जो कि मुझे करनी पड़ेगी। एम्प्लॉयमेंट हैव we here का मतलब है कि यानी अब नया कौन सा काम आ गया जो कि मुझे करना पड़ेगा, यानी एज अ काउंट समझते हुए ही, इमेजिन करते हुए ही ये वाली लाइन Malvolio ने बोली है। तो Fabian आगे से कहता है now is a woodcock near the gin. अच्छा, अब वुड कुक जो है ये एक परिंदा है जिसको काफ़ी फूल समझा जाता है, बेवकूफ़ समझा जाता है। गिन कहते हैं फंदा, यानी जिसको, जिसके ज़रिए पकड़ा जाता है उस परिंदे को। तो Fabian कहता है कि ये जो अब वुड कुक परिंदा है ना ये पिंजरे के बहुत ज़्यादा करीब है। तो यहाँ पे वो Malvolio को ही कह रहा है। तो Sir Toby आगे से कहता है ओ peace and the spirit of humours intimate reading aloud to him. अच्छा, Sir Toby फिर से कह रहा है कि मतलब खामोश हो जाओ, and the spirit of humours, spirit of humours का क्या मतलब है कि यानी ये जिस, अ, जिस इमेजिनेशन में खोया हुआ है, यानी एज अ काउंट ये जिस इमेजिनेशन में खोया हुआ है ना, तो काउंट होने के नाते, काउंट यानी नवाब को कहते हैं। तो यहाँ पे Sir Toby यही कह रहा है कि तुम लोग फिक्र ना करो क्योंकि ये जो है ना ये काउंट यहाँ पे बना हुआ है, ये अपने आप को काउंट समझ रहा है, यानी इसके अंदर की जो स्पिरिट है ना जो कि इसको काउंट होने पर मजबूर कर रही है या जिसने इसको काउंट बना के रखा हुआ है, वो क्या करेगी कि इंटीमेट, इंटीमेट का मतलब होता है करीब होना, कुर्बत जिसे कहते हैं, नज़दीकी। यानी ये जो काउंट बना हुआ है ना तो इसके काउंट बनने की जो स्पिरिट है, जो इसका जज्बा है, वो इसको ये लेटर ऊंची आवाज़ में पढ़ने पर मजबूर करेगा, ये वो यहाँ पे कह रहा है। तो फिर Malvolio जो होता है टेकिंग अप द लेटर, तो वो लेटर उठाता है और कहता है बाय माय लाइफ, यानी मेरी ज़िंदगी की कसम। ये भी एक तरह की एक कसम होती है जो वो खा रहा है कि मेरी ज़िंदगी की कसम, this is my lady's hand, यानी ये तो मेरी लेडी की हैंड राइटिंग है, यानी ओलिविया की हैंड राइटिंग है। These be her very C's, her U's and her T's, and thus makes she her great peace. अच्छा, अब ये जो लेटर्स हैं ना कैपिटल जो कि यहाँ पे वो बता रहा है, ये वो लेटर्स हैं जो कि उस लेटर के एड्रेस के अंदर हाईलाइट किए हुए हैं, या फिर आप ये समझ लें कि ये जो लेटर्स हैं ना, ये, ये जो ख़त है इसके जो एड्रेस है इसका, इसके अंदर अल्फ़ाबेटिकल फॉर्म के अंदर लिखे हुए हैं ये वाले जो लेटर्स हैं, क्योंकि अभी इसने लेटर नहीं खोला, अभी ये जो उसके ऊपर एड्रेस है ना उसको पढ़ के ये अंदाज़ा लगा रहा है कि ये ओलिविया की हैंड राइटिंग है। तो कहता है ये जो सी लिखा है, यू और टी जो है ये तो ओलिविया का है, यानी ओलिविया भी इसी तरह से लिखती है। और फिर कहत-, फिर कहता है that's makes she her great P's, और ये जो इसने पी यहाँ पे लिखा है इसी तरह से ओलिविया भी अपना पी लिखती है। अब जो इसका दूसरा मीनिंग है वो मैं आपको बताता हूँ। अब यहाँ पे ये जो वर्ड उसने हाईलाइट किए हैं ना, इनको अगर मिलाएं तो वर्ड बनता है कट, सी यू टी, कट। अब ये जो कट वर्ड था ना, ये एलिजाबेथन एज के अंदर ना एक वल्गर स्लैंग यूज़ की जाती थी। वल्गर किस चीज़ के लिए? फीमेल का जो प्राइवेट पार्ट होता है ना, उसके लिए ये जो वर्ड है ये यूज़ किया जाता था एलिजाबेथन एज के अंदर, यानी एक वल्गर स्लैंग थी। तो इसका मतलब एक तो ये भी हो सकता है। तो पहले यहाँ पे जो मीनिंग निकल रहा है ना, वो एक वल्गर स्लैंग है जो कि विमेन के प्राइवेट पार्ट को शो करती है, और पीस का जो वर्ड है ये पी को शो करता है, पी करने को, जो कि उस प्राइवेट पार्ट से रिलेटेड है। तो ये भी इसका ना एक तरह से मीनिंग है। तो उसके बाद फिर वो कहता है it is in contempt of question her hand, यानी ये जो राइटिंग है ना, इसको बिना कोई सवाल किए मैं कह सकता हूँ कि ये उसी की राइटिंग है, ओलिविया की ही राइटिंग है। तो Sir Andrew कहता है her C's, her U's and her T's, why that. अच्छा, अब Sir Andrew को भी समझ नहीं आई कि ये सी, यू और टी जो वर्ड जो कि Malvolio ने बोले हैं, इनका क्या मतलब है। यानी मारिया जो थी ना, उसकी इंटेंशन यही थी कि ओलिविया को Malvolio की नज़रों के अंदर जितना ज़्यादा मतलब उसके करीब मतलब दिखा सक, सकती है ना वो, तो वो उसको दिखाए। तो इसीलिए उसने ये जो वल्गर स्लैंग है ये यूज़ यहाँ पे की है कि Malvolio जो है वो और ज़्यादा मतलब अपने आप को ओलिविया के करीब समझे या ओलिविया को अपने लिए अफेक्शन शो करता हुआ देखे। अब यहाँ पे Malvolio जो है ना, लेटर के बाहर जो लिखा हुआ है वो पढ़ेगा। वो कहता है टू द अननोन बिलव्ड, यानी ये लेटर जो है ये मेरे अननोन बिलव्ड के लिए है। लेटर के ऊपर जो पहली लाइन है ना स्टार्ट के अंदर, वो ये है कि ये लेटर जो है ये एक ऐसे मतलब बिलव्ड के लिए है जो कि अननोन है, यानी जो कि सीक्रेट है, जिसको मैंने अपना लव नहीं बताया या जिसको मेरा लव उसके लिए नहीं पता। This and my good wishes, यानी ये लेटर जो है ये और मेरी जो गुड विशेज़ हैं वो मैं उसको भेज रही हूँ। हर वेरी फ्रेजेस। अच्छा, अब यहाँ तक जो गुड विशेज़ था ये लेटर की लाइन थी। हर वेरी फ्रेजेस जो लाइन है ना ये Malvolio की लाइन है। वो कह रहा है ओलिविया नहीं लिखा हुआ है। बाय योर लीव वैक्स, यहाँ पे वो कहता है कि ओलिविया मतलब अगर तुम्हारी इजाज़त हो तो वैक्स, यानी मैं ये लेटर जो है ये खोलना चाहूँगा। अब ये जो पीछे वाली लाइन थी ये सारी वो लाइन थी जो कि लेटर के मतलब ऊपर लिखी हुई थी। और अब Malvolio कह रहा है कि ओलिविया मैं तुम्हारी इजाज़त से, यानी अपने दिमाग के अंदर ही वो इजाज़त मांग रहे हैं ओलिविया से कि ओलिविया तुम्हारी इजाज़त से ना मैं ये जो वैक्स लगी है जिसके साथ लेटर बंद है इसको मैं खोलना चाहूँगा। सॉफ्ट यानी बड़े आराम के साथ, and the impressure her Lucrece with which she uses to seal. अच्छा, पहले उसको कहता है, पहले ना वो अपने माइंड में कहता है कि ओलिविया मैं तुम्हारी इजाज़त मांग रहा हूँ कि मैं ये लेटर जो है इसकी वैक्स जो है ये मैं खोल दूँ, यानी जिससे ये बंद किया हुआ है ये मैं खोल दूँ। फिर कहता है बड़े आराम के साथ मैं इस लेटर को खोलूँगा। और फिर कहता है अरे ये देखो इंप्रेशन, इंप्रेशन कहते हैं मार्क, यानी स्टैम्प जो लगाई होती है ना लेटर के ऊपर उसको कहते हैं इम्प्रेशर।
हर लुक्रीस। अब लुक्रीस क्या है? ये एक टाइप का सिंबल है जो कि ओलिविया यूज़ करती है अपने हर लेटर के अंदर, लेटर को मार्क करने के लिए कि ये लेटर मतलब ओलिविया ने लिखा हुआ है। तो मे बी मारिया ने कहीं से मतलब उसकी स्टैम्प जो है वो चुरा ली होगी और वही स्टैम्प जो है इस लेटर के ऊपर लगा दी। तो जिसको देखकर Malvolio जो है वो कह रहा है कि ये तो वही मतलब स्टैम्प है, लुक्रीस की स्टैम्प है जो कि ओलिविया जो है वो लेटर्स को सील करने के लिए लगाती है। इस माई लेडी, यानी ये मेरी लेडी ही है, अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया ये मेरी लेडी है। To whom should this be, अगर मेरी लेडी नहीं है तो ये कौन हो सकती है। मतलब यहाँ पे थोड़ा सा उसे शक हो रहा है, लेकिन अंदर से वो कंफर्म है कि ये मतलब ओलिविया ने ही लिखा है। अब यहाँ पे ये जो लुक्रीस का वर्ड यूज़ हुआ था ना, ये भी यहाँ पे रेफरेंस दिया गया है, एक रोमन वुमेन थी, यानी एक लेजेंडरी रोमन वुमेन थी जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और उसके साथ एक ट्रेजिडी हुई थी जिसके बाद वो बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी। वो ट्रेजिडी क्या थी, एक कैरेक्टर था जिसका नाम था सेक्सटस टारक्विनस, जो कि लूसियस टारक्विनस जो कि किंग ऑफ रोम था उसका बेटा था। उसने क्या किया था कि लुक्रीस का रेप किया था, जिसके बाद लुक्रीस ने क्या किया था कि चाकू से खुद को मार लिया था, यानी चाकू मार के खुदकुशी कर ली थी। उसके बाद में टारक्विनस की जो फैमिली थी उनके ऊपर आम आवाम ने हमला किया और उनसे उनका किंगडम जो था वो छीन लिया। उसके बाद जाकर रोमन रिपब्लिक जो थी वो इस्टेब्लिश हुई। रोमन रिपब्लिक यानी जहाँ से रोमन्स की सिविलाइजेशन स्टार्ट होती है। तो Fabian जो है ना वो कहता है this wins him liver and all. This wins him का मतलब है यानी ये लेटर जो है इसने पूरी तरह से कन्विंस कर दिया है Malvolio को कि ये ओलिविया ने ही लिखा है। लिवर एंड ऑल, अब लिवर जो है ये लव का सिंबल माना जाता है कि लिवर जो होता है ना इसके अंदर जो सिक्रीशंस निकलती हैं, जो मतलब पिगमेंट्स निकलते हैं, सिक्रीट होते हैं लिवर के अंदर, वो लव वाले पिगमेंट्स होते हैं। तो इसलिए वो कह रहा है कि लव वाले पिगमेंट्स जो हैं जो कि लिवर के अंदर सिक्रीट होते हैं वो, और उसके अलावा जितने भी लव वाले पिगमेंट्स होते हैं, जो इमोशंस होती हैं, फीलिंग्स होती हैं, वो सब जो है ना वो इस टाइम Malvolio फील कर रहा है। तो Malvolio जो है अब वो लेटर पढ़ना स्टार्ट करता है। तो लेटर के अंदर लिखा होता है जोव नोज आई लव। अब जोव जो है ये क्लासिकल मिथोलॉजी के अंदर जुपिटर देवता जो है उसका नाम है। जोव देवता जो है ना सिर्फ वो जानता है कि मैं किससे प्यार करती हूँ, बट हु, लेकिन वो कौन है। लिप्स डू नॉट मूव। फिर वो अब ओलिविया जो है वो अंदर लेटर के अंदर कह रही है कि मतलब ए मेरे लिप्स, तुम लोगों ने हरकत नहीं करनी, तुम लोगों ने नहीं बताना कि वो कौन है। नो मैन मस्ट नो, कि कोई भी आदमी जो है ना उसको ये जानने का हक नहीं है कि वो कौन है जिससे मैं प्यार करती हूँ। ये लेटर के अंदर लिखा है जो कि Malvolio पढ़ रहा है। अच्छा, no man must know what follows. अच्छा, अब फिर से वो इस लाइन को रिपीट कर रहा है, जो Malvolio है ना वो इस लाइन को रिपीट कर रहा है, नो मैन मस्ट नो, यानी कोई भी आदमी नहीं जानता कि वो कौन है जिससे मैं प्यार करती हूँ। फिर कहता है व्हाट फॉलोज, यानी इस लाइन के बाद कौन सी लाइन है, द नंबर्स ऑल्टर्ड, यानी इस लाइन के बाद जो आगे वाली लाइन है ना उसके अंदर जो मीटर है वो चेंज हो रहा है। यहाँ पर आकर जो एंड वाली लाइन है ना इससे नीचे जो आगे लिखा हुआ है ना उसमें मीटर चेंज हो रहा है। तो इसलिए Malvolio कह रहा है कि इसके बाद जो भी लिखा हुआ है ना उसमें नंबर जो है वो चेंज हो रहे हैं, यानी मीटर जो है वो चेंज हो रहा है।
नो मैन मस्ट नो फिर वो इस लाइन के ऊपर फोकस करता है, ये वाली लाइन कि मतलब कोई आदमी जो है वो नहीं जानता कि वो कौन है जिससे मैं प्यार करती हूँ। If this should be thee Malvolio फिर वो अपने आप से कहता है कि Malvolio क्या हो कि अगर ये तुम्हारी बात हो रही हो, यानी क्या हो कि ओलिविया ने ये तुम्हारे बारे में लिखा हो कि मतलब वो तुमसे प्यार करती है। तो सर टूबे जो है वो कहता है मैरी मैरी यहाँ पे वो जीसस क्राइस्ट की मदर मैरी की कसम खा रहा है कि मैरी हैंग दी ब्रूक, यानी लटक जाओ, यानी फंस जाओ, इस जाल जाल के अंदर फंस जाओ। ब्रूक, अब ब्रूक भी एक जानवर होता है जो कि अपनी स्मेल के लिए बहुत ज़्यादा फेमस होता है। तो सर टूबे कहता है कि जीसस क्राइस्ट की मदर मैरी की कसम लटक जाओ ब्रूक, यानी ए Malvolio फंस जाओ, तुम फंस चुके हो या तुम फंस जाओ इस जाल के अंदर।
तो यहाँ पे फिर लेटर की लाइन है, ओलिविया कह रही है कि आई मेक कमांड, यानी मैं उसको हुक्म देती हूँ वेयर I adore, जहाँ भी मुझे अच्छा लगता है ना, यानी ये मेरा जो मतलब वो बता रही है कि मैं किससे प्यार करती हूँ, यानी जिससे मैं प्यार करती हूँ ना वो वो वाला आदमी है, वो वाला शख्स है कि जिसको मेरा दिल जहाँ भी करता है ना मैं उसको हुक्म देती हूँ। But silence like a Lucrece knife, फिर कहती है बट साइलेंस यानी मुझे खामोश रहना चाहिए, लाइक अ लुक्रेस नाइफ। लुक्रेस ये वही अब यहाँ पे ट्रेजिडी को जोड़ रही है कि लुक्रेस जो एक कैरेक्टर थी ना जिसके बाद रोमन रिपब्लिक जो थी वो बनी थी, और इसकी कहानी भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताई है। तो उसका जो नाइफ था ना जिससे उसने खुदकुशी की थी, उस नाइफ की यहाँ पे बात कर रही है कि जिस तरह से लुक्रेस का जो नाइफ था ना कि जब उसने मतलब खुदकुशी की तो किसी को इतना पता ही नहीं चला, तो उस नाइफ की तरह मुझे भी खामोश रहना चाहिए। With bloodless stroke my heart doth gore. Bloodless stroke का क्या मतलब है, यानी वैसे तो अगर बंदा खंजर मारे तो उससे क्या होता है कि मतलब खून निकलने लग जाता है जहाँ पे भी खंजर जो है वो मारा जाए या चाकू मारा जाए। यहाँ पे जो लाइन्स है ना उनके अंदर ऐसे शो करवाया गया है कि ओलिविया जो है ना वो कहना चाह रही है कि मतलब ये जो मतलब मेरा जो लवर है ना, इसका जो लव है ये मेरे लिए बिल्कुल लुक्रेस के नाइफ की तरह ही है, यानी जितना मैं उसको छुपा रही हूँ ना, और वो छुपाने से क्या हो रहा है कि वो मतलब एक स्ट्रोक की तरह, जिस तरह से मतलब चाकू मारने के बाद एक घाव बन जाता है ना, उस घाव की तरह जिसमें से खून नहीं निकल रहा। मतलब वैसे तो अगर आम आम रूटीन के अंदर चाकू मारा जाए तो खून निकलता है, लेकिन ये जो मैं छुपा रही हूँ ना अपने लव को लुक्रेस के नाइफ की तरह, तो ये जो है ना ये बगैर खून वाला एक घाव है। माई हार्ट डॉट गोर, यानी जो कि मेरे दिल के ऊपर लगा है। गोर का मतलब होता है खून का निकलना या कट लगना, यानी मेरे दिल के ऊपर ये ऐसा कट लगा है कि जिसके अंदर से खून जो है वो नहीं निकल रहा। ऐसा चाकू मुझे लगा है कि जिसमें से खून भी नहीं निकल रहा और मेरे दिल के ऊपर जख्म भी आ गया है। M O A I dot sway my life. अच्छा, स्वे का मतलब होता है इन्फ्लुएंस करना या कंट्रोल करना, यानी इफेक्ट करना किसी की लाइफ को। तो यहाँ पे फिर वो लेटर के अंदर लिखा है कि ये जो वर्ड्स है ना एम ओ ए आई, ये मेरी लाइफ को कंट्रोल करते हैं, यानी ये वो बंदे का नाम है, उस बंदे के नाम के लेटर्स हैं जिससे मैं प्यार करती हूँ, जो कि मेरी लाइफ को कंट्रोल करता है। तो अब ये एम ओ ए आई जो है ये ऑब्वियसली Malvolio जो है वो समझेगा कि मेरा नाम ही है। तो Fabian कहता है अ फस्टियन रिडल। फस्टियन, अब फस्टियन जो वर्ड है इसका क्या मतलब होता है? फस्टियन का मतलब होता है एक ऐसी चीज़ जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लग रही हो लेकिन हो हद से ज़्यादा सिंपल, यानी दिखने में उसको बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बताया जा रहा हो लेकिन वो अंदर से बिल्कुल ही सिंपल हो। यानी इसको आप ऐसे कह सकते हैं जिस तरह से कहावत भी है कि ऊंची दुकान फीका पकवान, तो वो वाला हिसाब है। तो यहाँ पे Fabian भी यही कह रहा है कि Malvolio जो है ना वो अपनी इमेजिनेशन में कुछ ज़्यादा ही मतलब घुसा हुआ है और ये समझ रहा है कि पता नहीं ये सब कुछ मेरे लिए लिखा हुआ है, लेकिन असल में ये बेवकूफ़ बन रहा है। तो ये वो यहाँ पे कह रहा है, मतलब ये एक बेवकूफ़ों वाली रिडल है जिसके अंदर Malvolio फंसता जा रहा है। तो Sir Toby कहता है एक्सीलेंट वेंच से आए। अब यहाँ पे वो मारिया की तारीफ कर रहा है कि मारिया मतलब ये मारिया ने ना बहुत अच्छा काम किया है, अच्छ-, बहुत अच्छा मतलब प्रैंक जो है ना वो Malvolio के साथ किया है। तो Malvolio फिर पढ़ रहा है, कहता है M O A I dot sway my life. अब वो फिर से उस लेटर की इस लाइन को रिपीट कर रहा है कि मतलब एम ओ ए आई जो है इस ये मेरी लाइफ को कंट्रोल करता है। नहीं, फिर कहता है नहीं नहीं ये तो मतलब वही है जो मैं समझ रहा हूँ। मतलब यहाँ पे वो कहता है कि ये तो वही है जो कि मैं समझ रहा हूँ। क्या वो समझ रहा है? But first let me see, let me see, let me see. मतलब कहता है अरे ये तो मतलब मेरा नाम ही है, लेकिन पहले मुझे देखने दो, मतलब थोड़ा सा मुझे सोचने दो या मतलब थोड़ा सा चीज़ें मैच करने दो, आगे पीछे करने दो, ये वो यहाँ पे कह रहा है। फिर कहता है What dish of poison has she dressed him. अब Fabian जो है वो भी यहाँ पे मारिया की तारीफ कर रहा है कि क्या बात है, यानी मारिया जो है उसने कितने कमाल की डिश जो है, जो कि जहर वाली डिश है, वो इसके लिए Malvolio के लिए तैयार की है। यानी कितना कमाल का जहर जो है या मतलब चारा जो है या फंदा जो है वो Malvolio के लिए डाला है जिसमें वो फंस चुका है। तो Sir Toby फिर कहता है and with what wing the staniel checks at it. अच्छा अच्छा, अब यहाँ पे स्टेनियल जो है ना ये ईगल को कहते हैं, एक टाइप का ईगल होता है, मतलब ईगल की ही टाइप होती है, उकाब जो परिंदा होता है ना उसकी टाइप होती है, उसको स्टेनियल कहते हैं। तो चेक्स एट इट का मतलब है कि जब वो ईगल जो होता है वो अपने शिकार के ऊपर हमला करता है और उसको एग्जामिन कर रहा होता है, उसको जांच रहा होता है कि मतलब मैं कहाँ से जाके इसके ऊपर हमला करूँ, उसको कहते हैं चेक एट इट। तो यहाँ पे जो सिचुएशन बनी हुई है ना Malvolio की, उसको देख के Sir Toby कह रहा है कि ये जो सिचुएशन है ना इसको देखकर मैं बिल्कुल इसको ऐसी सिचुएशन के साथ कंपेयर कर सकता हूँ कि जहाँ पर जो इ-, मतलब स्टेनियल जो ईगल होता है वो अपने शिकार को पकड़ने के लिए जिस तरह से उसको जांच रहा होता है ना, उसी तरह से Malvolio जो है वो मतलब अब शिकार बन चुका है और जो ईगल है ना वो इसको पकड़ने के लिए इसको जांच रहा है। मतलब बहुत जल्द Malvolio जो है वो इस मतलब इस जाल के अंदर फंस जाएगा जो कि हमने बिछाया है इसके लिए। तो Malvolio जो है वो फिर से कहता है, अब वो फिर से वो लेटर की वो लाइन पढ़ रहा है, कहता है I may command where I adore, यानी फिर से वही लाइन जिसके अंदर लिखा हुआ था कि मैं मतलब उसको हुक्म देती हूँ जहाँ पर मेरा दिल करता है। अच्छा, फिर कहता है वाई, यानी ऐसा क्यों है कि ये लाइन जो है शी मे कमांड मी, यानी ये लाइन तो मेरे लिए है क्योंकि वो मुझे ही हुक्म देती है, यानी कोई भी उसको काम हो तो वो मुझे ही करने को कहती है। आई सर्व हर, और मैं उसका मतलब काम करता हूँ, उसका कोई भी काम वो मुझे कहती है तो मैं उसको सर्व करता हूँ, यानी उसका हुक्म जो है वो एज अ ओबीडियंट सर्वेंट मतलब उसका हुक्म बजा लाता हूँ, उसकी बात मानता हूँ। She is my lady, क्योंकि वो मेरी लेडी है, मेरी मालकिन है। Why this is evident to any formal capacity. Formal capacity कहते हैं नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग। तो यहाँ पे वो यही कह रहा है कि दिस इज़ एविडेंट, यानी ये एक साफ साफ सबूत है किस चीज़ के लिए, नॉर्मल अंडरस्टैंडिंग के लिए। यानी एक आम बंदा जो है ना वो भी इस लेटर को पढ़ेगा तो वो भी समझ जाएगा कि ये लेटर सारा जो है ये मेरे लिए है। There is no obstruction in this, यानी इसमें कोई भी अजीब बात नहीं है कि जिससे किसी को लगे कि पता नहीं है किसके बारे में है, ये तो साफ साफ मेरे बारे में ही है। And the end what should that alphabetical position portend. फिर कहता है और ये जो लेटर के एंड पे ये जो चार लेटर लिखे हुए थे जो हमने पहले पढ़े एम ओ ए आई, इसकी यहाँ पे बात कर रहा है कि ये जो अल्फ़ाबेटिकल फॉर्म के अंदर यानी बड़े लेटर्स के अंदर ये जो नाम लिखा हुआ है ये किसकी तरफ इशारा कर रहा है, पोर्टेंड यानी किसकी तरफ इशारा कर रहा है। If I could make that resemble something in me, यानी अगर इसको मैं अपने साथ मैच करूँ, यानी मेरे नाम के जो वर्ड्स हैं उनके साथ ये रिजेंबल करता है तो मुझे समझ आएगी कि शायद ये मेरे लिए ही है। सॉफ्टली कहता है, फिर आराम से आराम से एम ओ ए आई, यानी आप मतलब आप इसको आप ऐसा समझना कि वो यहाँ तक उसने अपनी बात पूरी की, अब आगे वो अपने आप से कह रहा है कि मतलब आराम से आराम से पढ़ो। इसका क्या मतलब, मतलब आराम से पढ़ने का मतलब ये है कि कई बार ऐसे होता है ना कि हम एक चीज़ को पढ़ते हैं हमें समझ नहीं आती उसकी, लेकिन अगर हम उसको ठहर ठहर के या आराम से थोड़ा सा सोचने के बाद पढ़ें तो हमें थोड़ी सी उसकी अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा हो जाती है। तो उसी मेथड को यूज़ करते हुए ना Malvolio कह रहा है कि सॉफ्टली, यानी अपने आप से कह रहा है कि Malvolio आराम से पढ़ो, आराम से तुम्हें समझ आ जाएगी। एम ओ ए आई यानी ये तो वही अल्फ़ाबेटिकल लेटर्स हैं जो कि मेरे से रिजेंबल करते हैं। तो Sir Toby कहता है ओ ए, मतलब हाँ सही कहा, सही कहा तुमने Malvolio। अब मजाक उड़ाते हुए उसका कह रहा है कि हाँ ठीक कहा। मेकअप दैट, यानी तुम तुम्हें अगर ऐसा लग रहा है ना कि ये तुम्हारे ही लेटर है तो हाँ ऐसा ही समझो। He is now at a cold scent. अब कोल्ड सेंट क्या होता है, यहाँ पे वो बताना चाह रहा है कि जो जासूस डॉग होते हैं ना, जो मतलब स्पाई होते हैं, उनके पास जो डॉग्स होते हैं या पुलिस वालों के पास जो डॉग्स होते हैं जो कि किसी मतलब सुराग को ढूंढने के लिए या उनको स्मेल वगैरह सुंघाई जाती है, वो उस चीज़ का पीछा करके उसको ढूंढते हैं। तो वो वाले जो डॉग होते हैं ना उसके साथ यहाँ पे Malvolio को कंपेयर करके Sir Toby कह रहा है कि मतलब ये भी उस डॉग की तरह है, लेकिन वो जब डॉग जो होता है ना वो अपने मतलब शिकार का पीछा कर रहा होता है उसकी स्मेल को सूंघ के, तो कई बार ना ऐसी पोजीशंस आती हैं, ऐसी जगह आती हैं जहाँ पर उसकी स्मेल जो होती है ना जिसको वो सूंघ के उसका पीछा कर रहा होता है, वहाँ पे जाके ना वो स्मेल जो होती है वो कूल्ड हो जाती है। कूल्ड यानी वो हल्की हो जाती है, मतलब डॉग को समझ नहीं आती आगे जो शिकार है वो कहाँ पर क्या होगा। तो उस सिचुएशन को यहाँ पे ना Sir Toby जो है वो कह रहा है कि Malvolio जो है ना वो भी उस डॉग की तरह ही है कि जिस तरह से डॉग जो होता है वो एक जगह पे जाके कंफ्यूज हो जाता है कि मतलब वो जो जिस सेंट को वो सूंघ कर मतलब शिकार का पीछा कर रहा होता है उस मतलब सेंट की जो स्मेल होती है वो कम हो जाती है या मतलब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाती है। तो उस जगह पे जाके जिस तरह से वो डॉग कंफ्यूज हो जाता है ना, उसी तरह से यहाँ पे Malvolio भी कंफ्यूज है कि ये जो चार लेटर्स हैं एम ओ ए आई इनका मतलब क्या हो सकता है, वो यहाँ पे कह रहा है। तो Fabian कहता है Sorter will cry upon it for all this though it be as rank as a fox. Sorter यहाँ पे एक टाइप का डॉग होता है जिसका यहाँ पे नाम यूज़ करते हुए वो Malvolio को कह रहा है कि ये जो Malvolio है ना, ये क्या करेगा कि cry upon it. Cry upon it का मतलब है कि मतलब इसके दो मीनिंग हो सकते हैं। पहला तो इसका लिटरल मीनिंग ये हो सकता है कि मतलब ये रोएगा, बाद में पछताएगा, जो इसके साथ हो रहा है ना, जब इसको इस लेटर की हकीकत पता चलेगी तो ये बाद में रोएगा और पछताएगा। और इसका दूसरा मतलब ये हो सकता है क्राई अपॉन इट का मतलब है कि ये किसी ना किसी तरह से ना क्रैक कर लेगा, क्योंकि सर टूबे ने कहा ना कि इसको स्मेल जो है वो अब कम फील हो रही है, इसलिए ये मतलब थोड़ा सा आ, मतलब कंफ्यूज हो रहा है कि पता नहीं ये लेटर जो है ये मेरे लिए हैं या ओलिविया ने किसी और के लिए लिखे हैं। तो उसका जवाब Fabian यहाँ पे देते हुए कह रहा है कि सर टूबे टेंशन ना लो, ये जो सॉटर डॉग है ना ये क्या करेगा कि बहुत जल्द इस चीज़ को क्रैक कर लेगा, मतलब बहुत जल्द ये जिस सेंट का पीछा कर रहा है उसको ढूंढ लेगा। और ओवरऑल अगर बात की जाए ना तो ये सेंट जो है ना ये तब भी ढूंढ लेगा अगर वो एक फॉक्स की तरह ही घटिया क्यों ना हो। मतलब यहाँ पे वो कह रहा है कि एक फॉक्स जो होती है, लोमड़ी जो होती है, जिस तरह से उसकी घटिया स्मेल होती है ना, मतलब बदबूदार या गंदी स्मेल होती है जो कि नाकाबिले बर्दाश्त होती है, अगर उस तरह की भी स्मेल हुई ना तो जितना बड़ा ये मतलब हमने इसको चारा डाला है या जिस जितने बड़े फंदे के अंदर इसको हमने फंसाया है ना, तो चाहे वो स्मेल जो है वो कितनी ही बुरी या मतलब बड़ी या भद्दी क्यों ना हो, घटिया क्यों ना हो, ये आखिरकार उस स्मेल को ढूंढ लेगा। मतलब यानी सिंपल अल्फाज के अंदर अगर मैं बताऊँ ना तो वो सर टूबे की बात का जवाब देते हुए कह रहा है कि सर टूबे तुम टेंशन ना लो, चाहे ये डॉग जो है ये कंफ्यूज ही क्यों ना हो गया हो, लेकिन आखिरकार ये जो है ना ये उस स्मेल को ढूंढ लेगा, यानी आखिरकार ये उस लेटर के जो वर्ड्स हैं ना उनको अपने ऊपर ही प्रिटेंड करेगा कि हाँ ये मेरे लिए ही है। तो Malvolio फिर कहता है M Malvolio M why that begins my name. फिर कहता है अब वो जो एंड वाले चार मतलब बड़े कैपिटल लेटर्स हैं ना उनको ऑब्जर्व करेगा Malvolio। कहता है ये लेटर्स के अंदर एम जो है ये तो मेरे नाम के शुरू में भी आता है, मे भी ये मेरा नाम ही हो सकता है। तो Fabian कहता है did not I say he would work it out. तो Fabian जो है वो अब अपनी बात को कंफर्म कर रहा है कि सर टूबे मैंने कहा था ना आपको ये ढूंढ लेगा, मतलब इस बात को ये अपने ऊपर ही लगा लेगा, यानी ये जो नाम है ना, आप अगर डर रहे हैं ना कि मतलब कहीं ये ना समझे कि ये मेरा नाम नहीं है बल्कि ओलिविया ने किसी और के लिए ये ख़त लिखा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये एंड में जाकर ना इन लेटर्स को अपने नाम के साथ ही अटैच करेगा कि ओलिविया ने ये लेटर मेरे लिए ही लिखा है। The cur is excellent at faults. अच्छा, कर जो है ये डॉग की वो बात कर रहा है कि डॉग जो होते हैं ना वो एक्सेलेंट होते हैं। फॉल्ट्स, फॉल्ट्स कहते हैं वही जो मैंने पहले बताया कि मतलब जब डॉग जो होता है वो किसी चीज़ को सूंघ कर तलाश कर रहा होता है तो कई जगह पे ऐसा होता है कि वो जो स्मेल होती है ना जिसको वो सूंघ कर उस चीज़ को तलाश कर रहा होता है, ढूंढ रहा होता है, वो स्मेल किसी कई जगह पर ना कम हो जाती है जहाँ पे डॉग कंफ्यूज हो जाता है। तो यहाँ पे Fabian यही कह रहा है कि डॉग जो होते हैं ना वो बड़े माहिर होते हैं, चाहे स्मेल कितनी ही कम क्यों ना हो जाए वो स्मेल को ढूंढने में बहुत माहिर होते हैं और वो मतलब अपने शिकार को ढूंढ लेते हैं। Malvolio फिर कहता है एम, हाँ मेरे नाम के स्टार्ट में एम तो आता है, but then there is no consonancy, यानी कॉन्सोनेंसी यानी कंसिस्टेंसी, यानी कहता है मेरे नाम का एम जो है वो तो यहाँ पे चलो ठीक है वो लिखा हुआ है, लेकिन बाद वाले जो लेटर है ना जो कि इस लेटर के अंदर लिखे गए हैं जिनको मैं समझ रहा हूँ कि शायद मेरा नाम है, वो मतलब कांस्टेंट नहीं है, यानी वो मेरे नाम के साथ मैच नहीं कर रहे, क्योंकि मेरे नाम जो है वो Malvolio है और Malvolio के अंदर एम के बाद ए आता है, लेकिन लेटर के अंदर जो नाम लिखा हुआ है उसके अंदर एम के बाद ओ आ रहा है। तो इसलिए वो यहाँ पे कह रहा है कि लेटर के अंदर जो मतलब चार लेटर्स कैपिटल फॉर्म के अंदर लिखे गए हैं ना, वो मेरे नाम के साथ मैच नहीं कर रहे, क्योंकि एम तो स्टार्टिंग के अंदर है, लेकिन एम के बाद जो लेटर्स हैं वो मतलब सेम नहीं है मेरे नाम के साथ। इन द सीक्वल, सीक्वल यानी तरतीब के अंदर। दैट सफर्स अंडर प्रोबेशन, यानी क्योंकि एम के बाद जो लेटर्स हैं वो मेरे नाम के साथ मैच नहीं करते, इसलिए वो मुझे शक के अंदर डाल रहे हैं या मुझे मजबूर कर रहे हैं कि मैं दोबारा इसको ऑब्जर्व करूं या एग्जामिन करूं। A should follow but O does, कहता है मेरे, वही बात जो मैंने पहले बताई, कहता है कि मेरे नाम के अंदर ना एम के बाद ए आता है, शुड फॉलो यानी मेरे नाम के बाद ए आना चाहिए था यहाँ पर लेटर के अंदर, लेकिन यहाँ पे ओलिविया ने तो एम के बाद ओ लिखा हुआ है, ऐसा क्यों है? तो Fabian कहता है and O shall end I hope. अब Fabian जो है वो फिर से उसी सेंस के अंदर बात कर रहा है जहाँ पे Malvolio ने जिस सेंस के अंदर बात को रोका। तो Fabian कह रहा है कि ओ शेल, अब ओ का मतलब ये ओ लेटर वाला ओ नहीं है, ओ का मतलब है कि जिस तरह से किसी को पेन फील होती है ना तो वो ओ की मतलब एक एक्सप्रेशन शो करता है या मतलब दर्द वाली आवाज़ निकालता है ओ, तो वो वाली यहाँ पे ओ का मतलब है। तो Fabian कहता है कि हाँ मुझे उम्मीद है कि ये सब कुछ जब एंड हो जाएगा ना, जब इसको पता चलेगा कि इसके साथ हुआ क्या है, कितना बड़ा प्रैंक हुआ है, तो एंड में इसकी ओ ही निकलेगी, मतलब दर्द वाली ओ ही निकलेगी, आई होप यानी मुझे उम्मीद है। तो Sir Toby कहता है ए हाँ सही कहा तुमने, और I cuddle him and make him cry oh. अच्छा Sir Toby कहता है ठीक है, अगर एंड में मतलब जब इसे अपने इस लेटर के बारे में या प्रैंक के बारे में पता चलेगा और इसने एंड में मतलब ओ ही कहना है, लेकिन अगर इसने ओ ना कहा ना तो मैं इसको डंडा मारूंगा। कडल का मतलब होता है डंडा मारना, यानी मैं इसको छड़ी से मारूंगा या डंडे से मारूंगा और इसके मुंह से ओ वाली आवाज़ ज़रूर निकलवाऊंगा, यानी इसको मजबूर करूंगा कि ये रोए यानी चिल्लाए। तो Malvolio फिर से कहता है and then I comes behind, and then I comes behind, और उसके बाद एंड में जो है वो आई आ रहा है, यानी जो लेटर के अंदर लिखा हुआ है उसमें एंड के अंदर आई आ रहा है, लेकिन मेरे नाम के अंदर एंड में तो ओ आता है। तो Fabian फिर कहता है ए हाँ, तो Fabian कहता है ए हाँ सही कहा तुमने, and you had an eye behind you. फिर Fabian कहता है कि काश या फिर अगर तुम्हारे पीछे भी दो आंखें होती ना, यू माइट सी, तो तुम देखते कि मोर डिट्रैक्शन, मोर डिट्रैक्शन यानी प्रॉब्लम्स यानी मुसीबतें, यानी बहुत ज़्यादा मुसीबतें जो है ना, at your heels than fortunes before you, यानी अगर तुम्हारी दो पीछे भी आंखें होती ना तो तुम देख पाते कि तुम्हारी मतलब पीछे, अगर तुम पीछे देखते ना तो तुम देखते तुम्हारी एड़ियों के पास, तुम्हारे पाँव के पास ना तुम्हारी किस्मत से ज़्यादा यानी तुम्हारी अच्छी किस्मत से ज़्यादा मुसीबतें जो है ना वो तुम्हारे पीछे पड़ी हुई हैं। तो Malvolio कहता है M O A I this simulation is not as the former. यहाँ पे Malvolio कहता है कि ये जो यहाँ पे मुझे कॉपी जो है मतलब नमूना जो है या फिर किसी चीज़ की फॉल्स सिमुलेशन कहते हैं, किसी भी चीज़ की जो फॉल्स अपीयरेंस होती है उसको सिमुलेशन कहते हैं। तो यहाँ पे वो कहता है कि ये जो मुझे सिमुलेशन जो है मतलब कॉपी जो है मेरे नाम की जो नज़र आ रही है ये पहले वाले वर्ड्स की तरह नहीं है जो कि मुझे आसानी के साथ समझ आ गए थे कि वो मेरे लिए लिखे गए हैं। यानी वो कह रहा है कि ऊपर जितना भी लेटर मैंने पढ़ा है ना तो उसके अंदर जो वर्ड्स थे वो सीधा सीधा मेरी तरफ इशारा कर रहे थे कि हाँ ये लेटर जो है मेरे लिए लिखा गया है। लेकिन यहाँ पे ये जो नाम की बारी आई ना, नाम के जो चार लेटर लिखे हुए हैं एम ओ ए आई, यहाँ पे आके मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया हूँ और यहाँ पे मुझे समझने में थोड़ी सी मुश्किल हो रही है कि Olivia ने ये वाकई मेरे लिए लिखे हैं एंड येट और अगरचे to crush this a little, फिर कहता है अगरचे इसको मैं थोड़ा सा और मतलब खोलूँ ना, इसको थोड़ा सा और जांचूँ, थोड़ा सा और इसका मुआयना करूँ, एग्जामिन करूँ, it would bow to me, तो ये मेरी तरफ ही इशारा करेंगे, मेरी तरफ ही झुकेंगे ये जो लेटर्स हैं कि ये मेरा नाम ही लिखा हुआ है। For every one of these letters are in my name. कहता है ये जो चार कैपिटल लेटर लिखे हुए हैं ना, ये वो हैं जो कि मेरे नाम में आते हैं, यानी ये चारों मेरे नाम में आते हैं, इसलिए ये मतलब मेरा नाम ही है। सॉफ्ट यानी लेकिन रुको, हेयर फॉलोज प्रोज, फिर कहता है रुको अभी तो और भी लेटर है, मतलब अभी ये तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था लेटर का, अभी और भी लिखा हुआ है लेटर के अंदर, अब वो जो आगे लिखा हुआ है वो पढ़ेगा Malvolio. तो आगे लिखा हुआ है if this fall into thy hand, यानी उसके अंदर लिखा हुआ है कि अगर ये लेटर तुम्हें मिलता है ना, रिवॉल्व, तो थोड़ा सा सोचना, यानी थोड़ा सा सोचना, कंसिडर करना, इन माई स्टार्स यानी मेरे सितारों के अंदर, I am above दी, यानी इन माई स्टार्स का मतलब है यानी मेरी किस्मत के अंदर, I am above दी यानी मैं तुमसे रैंक के अंदर, ओहदे के अंदर ऊपर हूँ। यानी यहाँ पे अब ओलिविया जो है वो कह रही है कि मतलब Malvolio मैं तुमसे रैंक के अंदर ऊपर हूँ, यानी मैं तुम्हारी मालकिन हूँ, but be not afraid of greatness, लेकिन मेरी जो ग्रेटनेस है, मेरा जो रैंक है, उससे तुमने डरना नहीं है। सम आर बॉर्न ग्रेट, अब यहाँ पे जो फेमस लाइन है ना twelfth night की, वो यहाँ पे आ रही है कि सम आर बॉर्न ग्रेट, कुछ लोग होते हैं जो कि जब पैदा होते हैं वो तभी ग्रेट होते हैं। सम अचीव ग्रेटनेस, तो कुछ जो होते हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता ग्रेटनेस मिल जाती है। And some have greatness thrust upon them, और कुछ लोग होते हैं उनको मतलब ग्रेटनेस जो होती है वो मतलब उनको धक्के के साथ मिल जाती है, अगर वो नहीं भी चाहते ना ग्रेटनेस फिर भी उनको ग्रेटनेस मिल जाती है। मतलब इस लाइन का मतलब ये है कि तुमने डरना नहीं है, तुम्हें भी किसी ना किसी तरह से ग्रेटनेस मिल ही जाएगी। Thy fates open their hands, तुम्हारी किस्मत जो है उसने अब अपने हाथ खोल लिए हैं, यानी तुम्हारी किस्मत इस टाइम अच्छी है। Let thy blood and spirit embrace them, इसलिए तुम्हें क्या करना चाहिए कि तुम्हारा blood and spirit, blood and spirit का मतलब है कि तुम्हारी बॉडी का हर जो पार्ट है ना उसको तुम्हारी किस्मत को गले लगाना चाहिए कि तुम्हारी किस्मत जो है वो तुम्हारे ऊपर इतनी ज़्यादा मेहरबान है कि यानी मैं तुमसे लव करती हूँ। And to inure thyself to what thou art like to be, cast thy humble slough and appear fresh. Inure का मतलब होता है एक्सेप्ट करना, दाई सेल्फ यानी अपने आप को एक्सेप्ट करो, to what thou art like to be, जो तुम बनना चाहते हो, यानी जो तुम बनना चाहते हो ना, यानी यहाँ पे सीधा सीधा वो क्या बनना चाहता है, वो ओलिविया के साथ शादी करना चाहता है, तो उसी की यहाँ पे बात कर रही है कि अगर तुम यानी मेरे हस्बैंड बनना चाहते हो या काउंट बनना चाहते हो ना, तो मतलब उस चीज़ को एक्सेप्ट भी करो, उस तरह से दिखाई भी दो। कास्ट दाई हम्बल स्लो, अब स्लो जो है ना ये इसका मतलब होता है दलदल या कीचड़, यानी गंदी जगह, यानी तुम जो गंदी जगह में हो, जिस गंदी अपीयरेंस के अंदर हो, जो हम्बल है यानी आम लोगों की तरह है, उसको छोड़ दो। एंड अपीयर फ्रेश, और फ्रेश नजर आओ। Be opposite with a kinsman, अब यहाँ पे वो Sir Toby की बात कर रही है कि मेरा जो किंग्समैन है ना उसके साथ भी अपोजिट, मतलब तुम्हारा रिलेशन जो है या तुम्हारा जो बिहेवियर है उसके साथ अपोजिट होना चाहिए, यानी उसके साथ थोड़ा सा रूडली बिहेव करो।
श्योरली विद सर्वेंट्स, और ख़ास तौर पर जो सर्वेंट्स हैं, जो नौकर हैं, उनके साथ तो तुम मतलब तुम अपना बिहेवियर जो है वो चेंज कर लो, यानी मालकों वाला बिहेवियर करो उनके साथ। Let thy tongue tang arguments of state. Tang का मतलब होता है कोई भी स्पाइसी चीज़ जब हम खाते हैं ना तो जो फ्लेवर या एक्सपीरियंस हम फील करते हैं उसको टैंग कहते हैं। तो यहाँ पे वो यही कह रही है कि आर्गूमेंट्स ऑफ स्टेट, यानी स्टेट के जो आर्गूमेंट होते हैं ना, बड़े लोगों के जो आर्गूमेंट होते हैं, जी मतलब बड़े लोग जिस तरह से बातें करते हैं, जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं, अपने आप को भी उन लोगों की तरह करो, या मतलब जो भी तुम बात करो ना उन लोगों की तरह ही करो। टैंग का मतलब यही है कि मतलब अपने आप को चेंज कर लो। Put thyself into the trick of singularity. Singularity का मतलब है अलग थलग रहना, दूसरों से अलग होकर रहना। ट्रिक ऑफ सिंगुलैरिटी यानी वो कह रही है कि अपने आप को ना सिंगल लोगों की तरह, जो अमीर लोग होते हैं ना वो ज़्यादातर सिंगल ही रहते हैं, मतलब दूसरों के साथ ना घुलते घुलते मिलते नहीं हैं, क्योंकि वो अमीरों के साथ ही घुलते मिलते हैं, इसलिए तुम भी थोड़ा सा सिंगल रहने की कोशिश करो। She thus advises thee that sighs for thee, यानी मैं वो हूँ। अब यहाँ पे वो अपने आप को एड्रेस करते हुए ओलिविया कह रही है कि मैं वो हूँ जो कि तुम्हारे लिए साइज यानी आहें भरती है, यानी मैं चाहती हूँ कि मतलब मैं तुमसे शादी करूँ, वही है जो कि मैं तुम्हें एडवाइस दे रही हूँ। Remember who commended thy yellow stockings, यानी याद रखना मैं वही हूँ जिसको तुम्हारी येलो स्टॉकिंग्स जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। कमेंडेड यानी एक्सेप्ट करना, कबूल करना, यानी मुझे तुम्हारी येलो स्टॉकिंग्स जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। And wish to see thee ever cross gartered, और मैं तुम्हें हमेशा जो तुम्हारी टांगें हैं ना वो क्रॉस गार्टेड देखना चाहती हूँ। अब गार्टेड जो है ये एक तरह का गारमेंट होता है जो कि टांगों के ऊपर पहना जाता है। क्रॉस गार्टेड का मतलब है ये मतलब एक्स की फॉर्म के अंदर ना, जिस तरह से एक्स होता है ना उस तरह से ये मतलब गारमेंट जो होता है ये टांगों के ऊपर लपेटा जाता है। तो उसकी यहाँ पे बात कर रही है कि मैं तुम्हें हमेशा वो जो गार्टेड होता है ना वो क्रॉस फॉर्म के अंदर पहना हुआ है ना तुम्हारी टांगे के ऊपर देखना चाहती हूँ। आई से यानी मैं कह रही हूँ रिमेंबर, यानी मेरी ये बातें याद रखना, बिल्कुल ऐसा ही करना। फिर कहती है गो टू यानी जल्दी करो, दाउ आर्ट मेड यानी जो मैंने बातें की हैं इनके ऊपर अमल करो, दाउ आर्ट मेड यानी अपने आप को वैसा बना लो जैसा मैं कह रही हूँ। If thou desirest to be so, अगर तुम वैसा बनना चाहते हो तो, वो बनना चाहते हो जो कि तुम्हारी डिजायर है तो अपने आप को वैसा बना लो। गो टू यानी जल्दी जाओ और अपने आप को वैसा बना लो। इफ नॉट, अगर तुम ऐसा नहीं बनना चाहते, let me see thee a steward still, तो फिर मुझे कोई भी मतलब टेंशन नहीं होगी कि अगर तुम एक नौकर ही बने रहोगे। द फेलो ऑफ सर्वेंट्स यानी बिल्कुल दूसरे नौकरों की तरह, and not worthy to touch fortune's fingers, और तुम इतने ज़्यादा मतलब कीमती या इतने ज़्यादा किस्मत वाले भी नहीं होगे कि तुम किस्मत जो है उसकी उंगलियों को छू सको, यानी किस्मत जो है वो तुम्हारे मतलब तुम्हारे पाँव को आके चूम सके, या इस तरह के मतलब कहावतें वगैरह। इतने ज़्यादा मतलब लकी नहीं हो सकते, इतने ज़्यादा कीमती नहीं हो सकते कि तुम्हारी किस्मत जो है वो चमक जाए और तुम मेरे हस्बैंड बन जाओ। अगर तुम ऐसा नहीं चाहते तो ठीक है। फेयरवेल, अलविदा। She that would alter services with thee, यानी मैं वो हूँ, मैं वो हूँ जिसने ये लेटर लिखा है और वो हूँ जो कि चाहती है alter services, यानी मैं तुम्हारे साथ मेरी जो सर्विसेज हैं वो चेंज करना चाहती हूँ। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, कहती है कि मैं वो हूँ जो कि चाहती है कि प-, मतलब शादी से पहले हमारा क्या रिश्ता है कि मैं तुम्हारी मालकिन हूँ और तुम मेरे नौकर हो, स्टीवर्ड हो, लेकिन शादी के बाद क्या हो जाएगा कि तुम मेरे मालिक हो जाओगे और मैं तुम्हारी मतलब नौकर बन जाऊंगी। तो मैं वो हूँ जो कि ये वाला सर्विस जो है ना, मतलब ये जो हमारा काम है इसको चेंज करना चाहती हूँ। फिर आगे लेटर के अंदर लिखा होता है द फॉर्चुनेट अनहैप्पी, यानी फॉर्चुनेट। अब यहाँ पे फॉर्चुनेट का मतलब है कि ओलिविया कह रही है कि मैं किस्मत वाली तो हूँ लेकिन अनहैप्पी, लेकिन अनहैप्पी हूँ क्योंकि मैं तुमसे लव करती हूँ और मैं तुमसे शादी नहीं कर पा रही, इसलिए मैं किस्मत वाली तो हूँ, यानी मैं मालदार भी हूँ लेकिन अनहैप्पी हूँ, खुश नहीं हूँ। तो फिर आगे, अ, Malvolio कहता है daylight and champagne discovers not more. Daylight कहते हैं दिन की रोशनी, शैम्पेन यानी खुला मैदान, यानी जिस तरह से खुला मैदान होता है या सूरज की रोशनी जो होती है वो चीज़ों को क्लियर कर देती है ना, तो वो भी और ज़्यादा इस चीज़ को क्लियर नहीं कर सकती जितना ज़्यादा मतलब इस लेटर ने मुझे क्लियर कर दिया है कि ये लेटर जो है ये मेरे लिए ही लिखा गया है। यानी कुछ चीज़ें होती हैं ना जो कि अगर आपको समझ नहीं आती तो हम कहते हैं जाओ भाई सूरज की रोशनी में जाके देख लो, तुम्हें समझ आ जाएगी, या फिर किसी ऐसी जगह में जाके देखो जहाँ पे ज़्यादा रश ना हो, खुला मैदान हो, वहाँ पे जाके तुम्हें वो समझ आ जाएगी। तो उसी चीज़ को यहाँ पे यूज़ करते हुए Malvolio कह रहा है कि ये जो लेटर है ना ये इसने मुझे मतलब इतना कुछ बता दिया है कि जितना कुछ सूरज की रोशनी या फिर खुला मैदान भी मुझे नहीं बता सकता था। दिस इज़ ओपन, यानी ये लेटर जो है ये साफ साफ कह रहा है कि ये लेटर मेरे लिए है। आई विल बी प्राउड, अब मैं क्या करूंगा कि मैं मतलब प्राउड फील करूंगा या प्राउड लोगों की तरह बिहेव करूंगा। I will read politic authors, यानी जो पॉलिटिक ऑथर्स है ना मैं उनको रीड करूंगा। अब यहाँ पे पॉलिटिक ऑथर्स कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे वो ऑथर्स जिन्होंने पॉलिटिक्स के बारे में बुक्स लिखी हैं उनकी यहाँ पे बात कर रहा है। तो उनमें से एक जो फेमस नाम है ना वो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ। तो उनमें से ना एक ऑथर था जिसका नाम था मैचिवली, उसने एक बुक लिखी थी द प्रिंस। उसके अंदर उसने सारे तरीके बताए थे कि एक पॉलिटिशियन जो होता है वो एज अ पॉलिटिशियन बनने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें या कौन-कौन से तरीके इस्तेमाल करने चाहिए। तो उस बुक का भी रेफरेंस में भी यहाँ पे हो सकता है कि Malvolio कह रहा है कि मैं वो बुक भी पढ़ूंगा। I will baffle Sir Toby. Baffle का मतलब है नीचा दिखाना या मतलब उसको कम समझना, यानी मैं Sir Toby जो है उसको नीचा दिखाऊंगा। I will wash off gross acquaintance. Gross यानी मामूली, यानी मेरे जो मामूली वाकफियत है ना, आम लोगों से जा-, मिलना जुलना है, उसको भी मैं ख़त्म कर दूंगा। I will be point device the very man. Point device का मतलब होता है कि छोटी छोटी चीज़ों या छोटी छोटी डिटेल के ऊपर ना फोकस करना। यहाँ पे वो ये कह रहा है कि एक बड़ा आदमी बनने के लिए ना द वेरी मैन, यानी जो आदमी मुझे ओलिविया ने कहा है कि मैं वो बनूं, वो आदमी बनने के लिए जो भी मुझे काम करना पड़ेगा वो मैं करूंगा और छोटी छोटी डिटेल्स के ऊपर फोकस करूंगा। ये वो यहाँ पे कह रहा है। फिर कहता है I do not fool myself, यानी मैं अपने आप को पागल नहीं बनाऊंगा। To let imagination jade me. Jade me यानी थका देना, यानी मैं अपने आप को इतना ज़्यादा मतलब, अ, एक्साइटमेंट के अंदर नहीं लाऊंगा कि मेरी जो इमेजिनेशन है ना वो मुझे मतलब थका दे या वो वो मुझे मतलब अपने गोल से हटा दे। यानी गोल क्या है कि मुझे मतलब जिस तरह से ओलिविया ने कहा है मुझे वैसे बनना है, और अगर मैं और ज़्यादा एक्साइटेड हो गया ना, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया, तो हो सकता है कि मेरी इमेजिनेशन जो है वो मुझे मतलब इस चीज़ से भटका दे या मुझे मतलब जो ओलिविया ने कहा है वो बनने से रोक ले या उस रास्ते के अंदर रुकावट बन जाए। यानी ये वो यहाँ पे कह रहा है। तो मतलब कहता है कि मैं अपनी इमेजिनेशन को अपने ऊपर डोमिनेट होने नहीं दूंगा, यानी अपने ऊपर हावी होने नहीं दूंगा, बल्कि हौसले के साथ काम करूंगा और जो ओलिविया ने कहा है वो बनूंगा। For every reason excites to this, क्योंकि ये जो लेटर पढ़ के ना, लेटर की हर लाइन पढ़ने के बाद जो हर रीज़न मुझे मिल रहा है ना वो मुझे एक्साइट कर रहा है। यानी वो जो मतलब एक अंदर मेरे खलबली मची हुई है ना कि मतलब ओलिविया जो है उसने मेरे लिए लेटर लिखा है, तो ये जो चीज़ है ना इसने मुझे मतलब एक्साइट किया हुआ है, ये वो कह रहा है। फिर कहता है that my lady loves me, यानी यही बात कि मेरी लेडी जो है वो मुझे लव करती है, इस चीज़ ने मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट में ला दिया है। मतलब एक्साइटमेंट मैं जो हूँ ना वो शो करना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं क्या करूँगा, अपनी इमेजिनेशन को अपने ऊपर हावी होने नहीं दूंगा। She did commend my yellow stockings of late, यानी अब ये जो लाइन है ना इसका कोई प्रूफ तो हमें नहीं मिलता प्ले के अंदर कि मतलब इस लाइन का मतलब ये है कि वो कहता है कि ओलिविया जो है उसने पहले भी मेरी जो येलो स्टॉकिंग्स है, पीली जुराबें हैं, उनकी तारीफ़ की है। लेट का मतलब ये है कि मतलब पहले भी मैंने एक दो बार सुना था कि उसने मेरी तारीफ़ की है, लेकिन प्ले के अंदर हमें कोई सबूत नहीं मिलता कि ओलिविया ने कभी भी तारीफ़ की हो। तो मे बी ये Malvolio खुद ही अपनी तरफ से बातें बना रहा है। फिर कहता है she did praise my leg being cross gartered. उसके अलावा मतलब ये जो ओलिविया है इसने मतलब इस लेटर के अंदर मेरी मतलब तारीफ़ भी की है क्रॉस गार्टेड की, कि यानी मेरी टांगे के ऊपर क्रॉस गार्टेड जो है, गार्टेड मतलब जो गारमेंट है, कपड़ा जो होता है जुराबों टाइप का, वो भी मेरे टांगे के ऊपर अच्छा उसको लगता है, ये भी उसने कहा है मुझे। And in this she manifest herself to my love. और उसके अलावा कहता है कि उसने यानी ओलिविया ने जो उसका मेरे लिए लव है उसको भी कबूल किया है। And with a kind of injunction drives me to these habits of her liking. और कहता है कि यही जो सारे इशारे हैं ना जो कि उसने इस लेटर के अंदर मुझे दिखाए हैं, ये भी मुझे to these habits of her liking, यानी ये सारी चीज़ें जो है ना ये मुझे उन हैबिट्स की तरफ लेकर जाएंगी जो कि ओलिविया को पसंद है। यानी ये सारी चीज़ें जो कि लेटर के अंदर ओलिविया ने लिखी है कि उसे मेरे बारे में पसंद है, ये सारी जो बातें हैं ना ये मुझे वो काम करने पर मजबूर करेंगी जो कि बाद में जाकर मेरी हैबिट बन जाएगी और जो कि ओलिविया को मेरे बारे में पसंद है। यानी हैबिट्स का मतलब यही है कि मतलब मैं पीली जुराबें पहनूंगा और क्रॉस गार्टेड जो गारमेंट है वो पहनूंगा, ये वो यहाँ पे कह रहा है। अच्छा, फिर कहता है I thank my stars. उसके अलावा कहता है कि मैं अपने सितारों जो है, मेरी किस्मत जो है उसका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। I am happy, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। फिर कहता है I will be strange, यानी अब जो है ना अब के बाद मैं बहुत अजीब बिहेवियर शो करूँगा। स्टॉट, स्टॉट यानी मगरूर हो जाऊँगा, प्राउड फील करूँगा। In yellow stockings and cross gartered, और उसके अलावा मैं येलो स्टॉकिंग्स पहनूंगा और क्रॉस गार्टेड गारमेंट जो है वो पहनूंगा। Even with the swiftness of putting on, कि जितनी जल्दी मैं उनको पहन सकता हूँ उतनी जल्दी मैं ये पहनूंगा। फिर कहता है जोव, यानी ए जोव देवता, एंड my stars, और मेरी किस्मत के सितारों, बी प्रेज्ड, यानी मैं तुम लोगों की तारीफ करता हूँ। Here is yet a postscript. फिर कहता है ये देखो ये तो कुछ और भी लिखा हुआ है। पोस्टस्क्रिप्ट कहते हैं कि लेटर के अंदर जब लेटर जहाँ पे एंड होता है ना, तो जो राइटर होता है जिसने वो लेटर लिखा होता है उसने अपने सिग्नेचर के अंदर या मतलब सिग्नेचर के नीचे कुछ थोड़ा सा लिखा होता है डिटेल के अंदर, अगर कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन हो ना तो वहाँ पे लिखी होती है, तो उसको पोस्टस्क्रिप्ट कहते हैं। तो यहाँ पे इस लेटर के अंदर भी वो लिखी हुई है जिसको वो अब पढ़ेगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है thou canst not choose but know who I am, यानी तुम जो हो ना वो मतलब मुझे चूज नहीं कर सकते, मतलब तुम्हारे दिमाग के अंदर चल रहा होगा कि ये लेटर किसने लिखा है, तुम चूज नहीं कर सकते, बट नो, लेकिन तुम जानते हो हु I am, कि मैं कौन हूँ। यानी यहाँ पे ओलिविया वो एक तरह से ना जिस तरह से उसको चॉइस दे रही हो कि तुम मतलब तुम्हें पता तो है कि मैं कौन हूँ, यानी तुम मुझे जानते हो लेकिन तुम्हें अभी पता नहीं चल रहा कि मैं कौन हूँ। If thou entertains my love, यानी अगर तुम जो हो ना मेरे प्यार को एंटरटेन करोगे, यानी जो मैं तुमसे चाहती हूँ वो मेरे मेरे लिए तुम करोगे ना, let it appear in thy smiling, यानी अगर तुम मुझे एंटरटेन करना चाहते हो या जिस तरह से मैं चाहती हूँ तुम नज़र आओ उस तरह से तुम अगर नज़र आना चाहते हो ना तो तुम क्या करो कि स्माइलिंग, यानी तुम मुस्कुराया करो। Thy smiles become thee well, तुम्हारी स्माइल जो है ना वो तुम्हें बहुत ज़्यादा सूट करती है। Therefore in my presence still smile, तो जब भी तुम मेरे पास हुआ करो, मेरे साथ हुआ करो तो स्माइल किया करो। डियर माई स्वीट, यानी मेरे प्यारे स्माइल किया करो। आई प्रीदी, यानी मैं तुमसे रिक्वेस्ट करती हूँ स्माइल किया करो। तो फिर वो कहता है जोव, यानी ए जोव देवता, फिर से वो जोव देवता को कह रहा है कि I thank दी, मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करता हूँ। I will smile, अब तो मैं स्माइल ही करूँगा। I will do everything that thou wilt have me, यानी मैं वो सब कुछ करूँगा जो कि ओलिविया जो है, यानी तुम जो हो ओलिविया मुझसे चाहती हो या मुझ में पसंद करती हो, मैं वो सब कुछ करूँगा। और ये कहकर एग्जिट वो वहाँ से चला जाता है। अब Malvolio जो है वो वहाँ से चला गया, तो अब ये आपस में बातें करेंगे। Fabian Fabian कहता है I will not give my part of this sport for a pension of thousands to be paid from the Sophie. तो यहाँ पे Fabian कहता है कि अगर जो सूफ़ी है ना, सूफ़ी यहाँ पे शाह ऑफ पर्शिया को कहते हैं, यानी शाह ऑफ पर्शिया जो है वो अगर मुझे पेंशन भी देता ना, पैसे भी देता कि मैं ये जो खेल है, यानी जो Malvolio के साथ मजाक हुआ है, लेटर वाला जो सीन है, ये मैं ना देखूँ, इसके बदले वो मुझे पैसे भी देता ना, तो तब भी मैं उसके पैसे एक्सेप्ट ना करता, बल्कि मैं ये खेल ज़रूर देखता, इतना मुझे ये मतलब देख कर मज़ा आया है। तो Sir Toby कहता है I could marry this wench for this device. तो Sir Toby कहता है कि ये जो मारिया है ना, वेंच यानी मारिया, यहाँ पे वेंच का वर्ड मतलब एक लड़की के लिए यूज़ किया जाता है, जो मतलब कंवारी या नौजवान लड़की होती है उसको वेंच कहते हैं। तो यहाँ पे Sir Toby कहता है कि ये जो मारिया है ना, इसने जो ये मतलब साजिश की है ना Malvolio के खिलाफ, इसके लिए ना मैं इससे शादी कर सकता हूँ। Sir Andrew कहता है सो कुड आई टू, मैं भी इससे शादी कर सकता हूँ इस चीज़ के लिए। तो Sir Toby कहता है and ask no other dowry with her but such another jest. Dowry कहते हैं दहेज को, यानी जब मैं उससे शादी करूँगा तो मैं उससे कोई दहेज भी नहीं मांगूंगा, मैं बस उसको ये कहूँगा शादी के लिए मेरी एक शर्त होगी कि वो मुझे इस तरह का ना Malvolio के साथ या किसी और के साथ एक और इस तरह का मजाक जो है वो करके दिखाएगी। तो Sir Andrew कहता है नॉर आई नीदर, मैं भी उस उससे दहेज नहीं लूँगा। अब यहाँ पे ना एक चीज़ नोट करना कि पीछे भी ऐसे ही था कि Sir Toby और Sir Andrew जब साथ होते हैं ना, तो Sir Andrew जो होता है ना वो Sir Toby की बातों को कॉपी करता है, मतलब उसी की बातों को कॉपी करने की कोशिश करता है। तो ये इतना ज़्यादा बेवकूफ़ है। तो Fabian कहता है Here comes my noble gull catcher. Gull catcher कहते हैं प्रैंक करने वाला या दूसरों के साथ मजाक करने वाला या लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाला। तो यहाँ पे जब मारिया आती है, एंटर होती है, तो उसको देखकर Fabian कह रहा है कि वो देखो हमारी प्यारी जो है मतलब एहतराम के काबिल या इज्जतदार जो गर्ल कैचर है, यानी जो लोगों को पागल बनाने वाली लेडी है, वो आ रही है। तो री इंटर मारिया, मारिया वहाँ पे एंटर होती है। तो Sir Toby कहता है wilt thou set thy foot on my neck, यानी अब वो उसकी इतनी ज़्यादा इज्जत कर रहा है और उससे पूछ रहा है कि मारिया क्या तुम अपना पाँव जो है वो मेरी गर्दन के ऊपर रखोगी, यानी मैं मतलब तुम्हारे पाँव चूमना चाहता हूँ या तुम्हारे पाँव छूना चाहता हूँ जो तुमने यहाँ पे हमें खेल दिखाया है। Sir Andrew कहता है और ऑफ माइन ईदर, यानी क्या मेरे भी मतलब गर्दन के ऊपर तुम अपना पाँव रखोगी। फिर से उसकी लाइन को कॉपी कर रहा है Sir Andrew. तो Sir Toby कहता है shall I play my freedom at trade and become thy bond slave. Trade trip कहते हैं ये वो गेम होती है कि जिसके अंदर मतलब कार्ड्स वगैरह खेले जाते हैं, ताश खेला जाता है, तो उसके अंदर कोई भी चीज़ दाव पर लगाई जाती है। तो Sir Toby कह रहा है कि क्या मैं अपनी आज़ादी जो है वो तुम्हारे आ, मतलब तुम्हारे साथ इस गेम के अंदर दाव पर लगा दूं और हमेशा के लिए तुम्हारा गुलाम बन जाऊं। बॉन्ड स्लेव कहते हैं कि मतलब ऐसा गुलाम जो कि शुरू से तुम्हारे साथ हो और हमेशा तुम्हारे साथ रहे, वो वाला गुलाम बन जाऊं तुम्हारा मैं। तो Sir Andrew कहता है इन फेथ, हकीकत में, और आई नीदर, और क्या मैं भी मतलब तुम्हारा गुलाम बन जाऊं, यानी अब यहाँ पे फिर से वो उसकी लाइन को कॉपी कर रहा है। तो Sir Toby कहता है Why thou hast put him in such a dream that when the image of it leaves he must run mad. तो Sir Toby कहता है कि तुमने उसको इतना ज़्यादा मतलब इतना बड़ा ख्वाब दिखा दिया है कि जब उसका ये ख्वाब टूटेगा ना तो वो पागलों की तरह आ, मतलब इधर उधर दौड़ेगा या पागल हो जाएगा। तो मारिया आगे से कहती है नहीं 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 मुझे सच बताओ। मतलब अब मारिया समझ रही है कि शायद ये मजाक कर रहे हैं, मतलब इतना कुछ नहीं हुआ होगा जितना ये बढ़ा चढ़ा कर बात कर रहे हैं। तो, तो मारिया कहती है बट से ट्रू, यानी मुझे सच सच बताओ Sir Toby या Sir Andrew, मुझे सच बताओ क्या हुआ। Does it work upon him, क्या मतलब हमारा प्लान जो था Malvolio के लिए वो कामयाब हुआ। तो Sir Toby कहता है like aquavitae with a midwife. Aquavitae ये एक मतलब ड्रग होता है जो कि क्या होता है कि मिडवाइफ, मिडवाइफ कहते हैं दाई होती है ना जो मतलब प्रेगनेंसी के दौरान हेल्प करती है, मतलब मदर की हेल्प करती है, तो उसको दाई कहते हैं। वो जो दाई होती है ना वो मतलब चाइल्ड बर्थ के दौरान लेडी की हेल्प करती है। कैसे कि उस लेडी को ना एक ड्रग जो है वो दिया जाता है जिससे वो थोड़ा सा नींद में चली जाती है, तो उस ड्रग को यूज़ करके ना वो मतलब अपना काम करती हैं। वो जो दाई होती है वो मतलब चाइल्ड बर्थ के अंदर मदर की हेल्प करती है। तो Sir Toby कहता है कि जिस तरह से जो दाई होती है ना उसके लिए वो ड्रग जो है वो उसके काम में उसकी मदद करता है कि वो उस माँ को बेहोश करता है और फिर वो बच्चे की डिलीवरी करते हैं। तो उस तरह से जिस तरह से वो ड्रग मतलब उस दाई के लिए काम करता है उस तरह से ही ये प्लान हमारा जो है उसने Malvolio के ऊपर काम किया है। यहाँ पे एक चीज़ ये भी फेमस होती है कि उस टाइम के अंदर जो मिडवाइफ होती थी ना, जो दाइयाँ होती थी जो कि मतलब मदर की हेल्प करती थी प्रेगनेंसी में या चाइल्ड बर्थ के अंदर, तो वो इस चीज़ के लिए फेमस होती थी कि वो ना इस ड्रग को यूज़, क्योंकि ये थोड़ा सा अल्कोहलिक होता था तो वो इस ड्रग को ना मदर के ऊपर यूज़ तो करती थी, लेकिन उसके अलावा वो खुद भी इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करती थी, मतलब खुद भी इसको बहुत ज़्यादा पीती थी शराब की जगह पे। फिर मारिया कहती है इफ़ यू विल, यानी अगर तुम्हारी इजाज़त हो या तो अगर तुम चाहते हो ना, then see the fruits of the sport, अगर ये जो हमने अभी अभी खेल खेला है, तमाशा देखा है, इसका रिजल्ट देखना चाहते हो ना कि मतलब आगे क्या होगा, mark his first approach before my lady. His यहाँ पे वो Malvolio की बात कर रही है कि अब Malvolio जो है ना वो मेरी लेडी के पास जाएगा ना, तो उसका वहाँ पर जाना जो है ना, वो जो उसकी पहली वहाँ पे अप्रोच होगी, उसका अभी अभी जा वो मेरी लेडी के पास जाएगा तो वो वाला सीन कैसा होगा ना, तो वो मतलब तुम वहाँ पर जाओ, मतलब उसको वहाँ पर जाकर देखो अगर तुम और ज़्यादा इस खेल को एंजॉय करना चाहते हो। He will come to her in yellow stockings, यानी वो पीली जुराबे जो है वो पहनकर उसके पास आएगा। And 'tis a colour she abhors, और ये वो कलर है जो कि उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। यानी मारिया ने ना लेटर के अंदर वो वाला कलर लिखा जो कि ओलिविया को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, और इस तरह से लिखा कि जैसे ओलिविया को ये कलर बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मारिया यहाँ पे कह रही है कि वो Malvolio जो है वो पीली जुराबें पहनकर ओलिविया के पास जाएगा जो कि ओलिविया को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। एंड क्रॉस गार्टेड, और क्रॉस गार्टेड की फॉर्म में, यानी गार्टेड जो गारमेंट है जो वो अपनी टांगों के ऊपर पहनकर जाएगा, अ फैशन she detest, और ये वो वाला फैशन है जो कि बिल्कुल भी पसंद नहीं है ओलिविया को, डिटेस्ट यानी वो इस फैशन को बहुत बुरा समझती है, और ये फैशन करके Malvolio जो है वो उसके पास जाएगा। And he will smile upon her, और सबसे ज़्यादा बढ़कर क्या होगा कि वो ओलिविया के पास जाकर ना smile करेगा, यानी कंटिन्यूसली smile करेगा, which will now be so unsuitable to her disposition, जो कि मतलब इस टाइम जो ओलिविया की पोजीशन है ना, यानी इस टाइम ओलिविया जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब चेंज फील कर रही है, being addicted to a melancholy as she is, यानी वो बहुत ज़्यादा उदास है अपने भाई की डेथ के ऊपर। तो उसकी ये जो मतलब अभी डिस्पोजिशन है ना, जो उसका मिजाज है, जो उसका अभी बिहेवियर होगा, उस बिहेवियर को ना ये पूरी तरह से अनसूटेबल है, यानी उस बिहेवियर को ये बिल्कुल भी सूट नहीं करेगा Malvolio का मुस्कुराना, ये वो कह रही है। फिर कहती है that it can not but turn him into a notable contempt, यानी ये सब चीज़ें क्या करेंगी कि Malvolio को ना ओलिविया के लिए एक हकारत आमेज़ चीज़ बना देंगे। कंटेम्प्ट कहते हैं ऐसी चीज़ जिसको बुरा भला कहा जाए, जिसको गालियाँ वगैरह दी जा सकें। तो कहती है कि Malvolio जो है ना वो भी ओलिविया के लिए एक ऐसी चीज़ बन जाएगा कि जिसको ओलिविया जो है वो बुरा भला कहेगी। If you will see it follow me, यानी अगर तुम ये सब कुछ देखना चाहते हो तो मेरा मतलब मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें दिखाती हूँ। Sir Toby कहता है to the gates of Tartar. अब टार्टर जो है क्लासिकल मिथोलॉजी के अंदर ये जहन्नुम के अंदर एक जगह है। Sir Toby जो है ना वो मारिया के साथ उसी सेंस के अंदर बात कर रहा है कि जिस तरह से ऊपर से वो मतलब कभी उसको गर्ल कैचर कह रहा है, कभी उसको विलन कह रहा है, कभी शैतान कह रहा है, तो उसी सेंस के अंदर वो बात कर रहा है कि मतलब ए शैतान, मैं तुम्हारा जो पीछा है ना या तुम्हारा साथ जो है वो जहन्नुम का जो एक एरिया है ना टार्टर, उसके गेट्स तक तुम्हारे साथ जाऊंगा, thou most excellent devil of wit, क्योंकि तुम अकल के मामले में ना एक बहुत बढ़िया शैतान हो, ये वो कह रहे हैं। तो Sir Andrew फिर से कहता है I will make one two, यानी मैं भी तुम्हारे साथ साथ चलूंगा मारिया, या मैं भी तुम्हारा पीछा करूंगा। एग्जीक्यूट, यहाँ पर वो सब चले गए और यहाँ पे ये सीन एंड हो गया। Thank you so much.